हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम पढ़ेंगे hybridisation. अब तक हमने क्या-क्या पढ़ा? सबसे पहले हमने कॉसेल लुईस अप्रोच स्टार्ट करी थी, जिससे हमने देखा था कि केमिकल बॉन्ड यानी कि आयनिक और कोवेलेंट बॉन्ड्स, ये दो टाइप के बॉन्ड्स देखे थे, इनकी फॉर्मेशन कैसे होती है। हमने उसमें पढ़ा कि इन बॉन्ड्स की फॉर्मेशन में वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स की पार्टिसिपेशन हो रही है। फिर हमने फर्दर आयनिक बॉन्ड्स और कोवेलेंट बॉन्ड्स को स्टडी करा। फिर हमें ये पता लगा कि कोवेलेंट बॉन्ड्स तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं और आयनिक बॉन्ड्स हमारे ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं। हमें बॉन्ड की फॉर्मेशन तो पता लग गई थी यहाँ से, लेकिन हमें उसके मॉलिक्यूल की शेप के बारे में नहीं पता लग रहा था। तो उसके लिए हमने स्टार्ट करी वेस्पर थ्योरी, और वेस्पर थ्योरी से हमारे माइंड में जितने भी क्वेश्चंस थे related to the shape of molecules वो सब क्लियर हो गए। फिर हम मूव ऑन करते गए अपनी वीबीटी थ्योरी की तरफ, जहां पर हमने देखा कि वीबीटी थ्योरी तो कोवेलेंट बॉन्ड्स की फॉर्मेशन को एक्सप्लेन कर रही है, पर हम कोवेलेंट बॉन्ड्स की फॉर्मेशन तो पहले भी पढ़ चुके थे। तो वहां हमें क्या नया देखने को मिला? हमें नया ये देखने को मिला कि अब तक हम जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन को स्टडी कर रहे थे, एक्चुअल में वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑर्बिटल्स के ओवरलैप से हो रही है, यानी आपके जो इलेक्ट्रॉन्स दो एटम्स शेयर कर रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन्स ऑर्बिटल के ओवरलैप से शेयर हो रहे हैं। और अब हम पढ़ेंगे hybridisation. तो यहाँ हम क्या नया कंसेप्ट स्टडी करेंगे? जो वीबीटी में हमने ऑर्बिटल्स को ओवरलैप करके कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन करी, यहाँ पर हम देखेंगे कि जो वो ऑर्बिटल्स ओवरलैप हुए थे वो ऑर्बिटल्स किस टाइप के हैं, मतलब कि हम वो वैलेंस शेल के एटॉमिक ऑर्बिटल्स को ही ओवरलैप कर रहे हैं या कुछ और चीज़ें यहाँ पर। और हम ये भी स्टडी करेंगे कि ऑर्बिटल्स के ओवरलैप होने से उनकी अरेंजमेंट क्या आएगी, यानी कि हम स्टडी करेंगे ज्योमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल्स को। फिर आप सोच रहे होंगे ज्योमेट्री तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, बिल्कुल करेक्ट, हम वेस्पर थ्योरी के अंदर ज्योमेट्री पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हम वेस्पर और hybridisation इन दोनों को लिंक भी करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वर्ड hybridisation से। Hybridisation का मतलब क्या होता है? Hybridisation का मतलब होता है मिक्सचर। जैसे आपका सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर, शुगर और वाटर का मिक्सचर, ये सब क्या है? एक मिक्सचर है। इसी तरीके से हम hybridisation में क्या यूज़ करते हैं? Hybridisation में हम यूज़ करते हैं एटॉमिक ऑर्बिटल्स। जैसे हमने अभी पीछे रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स पढ़े थे ना, उन रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स में हमने क्या बोला था कि कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स का एक कंबाइंड फॉर्म हमारे पास रेजोनेंस हाइब्रिड आता है, यानी वो भी तो हमारे पास कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स का मिक्सचर है एक। तो यहाँ पर हम hybridisation के अंदर पढ़ेंगे मिक्सिंग ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स, क्योंकि हमने वीबीटी में पढ़ा था कि जो कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से होती है, बट वो शेयरिंग किस तरीके से होती है? ओवरलैपिंग ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स। तो अगर मुझे hybridisation को सिंपल वर्ड्स में बताना हो तो वो क्या होगा? Mixture of atomic orbitals.
ये तो मुझे बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझ आ गया कि hybridisation क्या होता है, लेकिन हमारी बुक्स में hybridisation को कैसे डिफाइन करा गया है? बुक्स में hybridisation को डिफाइन करा है When different atomic orbitals of same or nearly same energy combine together to form new hybrid orbitals is called hybridization. अब इस लाइन का क्या मतलब हुआ? देखो, एटॉमिक ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन ये तो हमने अभी देखा था। अब एटॉमिक ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन किस टाइप के एटॉमिक ऑर्बिटल्स यूज हो रहे हैं? जिनकी एनर्जी सेम हो या नियरली सेम हो। सेम और नियरली सेम का क्या मतलब है? देखो, हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारे पास वैलेंस ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स ही बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, चाहे वो आयनिक बॉन्डिंग हो या फिर कोवेलेंट बॉन्डिंग हो। तो अगर वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, दैट मीन्स मेरे जो ऑर्बिटल्स हैं वो भी तो वैलेंस शेल के ही होंगे। और वैलेंस शेल के ऑर्बिटल्स का मतलब है कि या तो उन ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम होगी क्योंकि वो सिंगल शेल के अंदर है, या फिर थोड़ा सा डिफरेंस होगा। थोड़ा सा डिफरेंस कैसे होगा? जैसे मान लो आपके पास जो वैलेंस शेल है आपका वो सेकंड शेल है, तो सेकंड शेल के अंदर हमारे पास कौन से सब शेल्स आते हैं? Two S and two P. और टू एस और टू पी की जब हम ऑर्बिटल्स की बात करते हैं तो टू एस के अंदर तो हमारे पास एक एस ऑर्बिटल आता है और टू पी के अंदर हमारे पास पी एक्स, पी वाई और पी जेड ऑर्बिटल आता है। अब ये तीन तो एक सब शेल के ऑर्बिटल हैं, दैट मीन्स इनकी एनर्जी तो सेम होगी और इसकी एनर्जी इनसे थोड़ी सी कम होगी क्योंकि ये डिफरेंट सब शेल का ऑर्बिटल है। लेकिन थोड़ी सी कम होने में और नियरली से, तो हमारे पास क्या है इसका मतलब, इनकी तो सेम है और ये नियरली सेम है, तो हम इन ऑर्बिटल्स का यूज़ करेंगे, इन एटॉमिक ऑर्बिटल्स को यूज़ करेंगे ताकि हम इन्हें कंबाइन करके एक नया हाइब्रिड ऑर्बिटल बना सकें। और वो जो हमारा नया हाइब्रिड ऑर्बिटल बन के आएगा, बस उस प्रोसेस को हम बोलते हैं hybridisation. जैसे कि आपके पास मान लो दो ऑर्बिटल्स हैं, एक है आपके पास एस ऑर्बिटल, दूसरा आपके पास पी ऑर्बिटल। एस ऑर्बिटल की शेप कैसी होती है? स्फेरिकल। और पी ऑर्बिटल कैसा होता है? डम्बल टाइप। ये दोनों जब कंबाइन करेंगे, क्योंकि अभी ये क्या है हमारे पास एटॉमिक ऑर्बिटल्स, जब ये कंबाइन करेंगे तो आपके पास क्या आएगा? एक हाइब्रिड ऑर्बिटल बन के आएगा। और वो हाइब्रिड ऑर्बिटल किसके कॉम्बिनेशन से बना है? एस और पी ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से। तो वो किस तरीके से आएगा? ये, ये आपके पास एस आ गया और ये पी आ गया। अब ये क्या आपके पास? हाइब्रिड ऑर्बिटल। और ये क्या थे आपके पास? Atomic orbitals. एस ऑर्बिटल की एनर्जी थोड़ी सी कम होती है, यानी इसकी एनर्जी लो है, लो एनर्जी, और इसकी एनर्जी हाई है।
अगर मैं इन दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स को कंबाइन करती हूँ तो अगर इनको कंपेयर करूँगी तो इसमें एनर्जी कम मिलेगी और इसमें एनर्जी ज़्यादा मिलेगी, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से मेरे पास एक हाइब्रिड ऑर्बिटल बन के आ रहा है, जिस हाइब्रिड ऑर्बिटल को मैं बोलूँगी sp हाइब्रिड ऑर्बिटल। अब ये जो sp हाइब्रिड ऑर्बिटल बना है मेरा, इसके अंदर दो ऑर्बिटल्स की कॉम्बिनेशन हुई है ना, तो मेरे पास दो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे, यानी एक sp ऑर्बिटल और दूसरा भी sp ऑर्बिटल बनेगा, जिसकी वजह से मैं ये बोलूँगी कि वो जो दोनों हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मेरे बनकर आए हैं उनकी एनर्जी सेम होगी। एनर्जी सेम होगी, इसका मतलब क्या है, वो दोनों डीजनरेट ऑर्बिटल्स हैं। तो इसका मतलब है कि जिन ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम होती है हम उन्हें बोलते हैं degenerate orbitals. Orbitals with same energy. और जो हाइब्रिड ऑर्बिटल मेरा बनेगा वो इन दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स के, इन दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स से उसकी एनर्जी कम होगी। एनर्जी कम क्यों होगी? क्योंकि ये एक हाइब्रिड ऑर्बिटल है, ज़्यादा स्टेबल है as compare to atomic orbitals. तो जितनी एनर्जी आपकी एटॉमिक ऑर्बिटल्स की होगी उससे कम एनर्जी आपकी हाइब्रिड ऑर्बिटल की होगी। अब ये तो हमारी बेसिक सी नॉलेज हो गई hybridisation के बारे में। अब हम hybridisation को पढ़ ही क्यों रहे हैं? क्योंकि अगर हमें hybridisation को यूज़ करना है, hybridisation हम देख रहे हैं तो उसको मैं पता भी होना चाहिए कि वो क्यों पढ़ रहे हैं हम। hybridisation हम पढ़ रहे हैं ताकि हम मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री के बारे में पता कर सकें। मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री वो तो हमने वेस्पर थ्योरी में भी पता लगा ली थी, बिल्कुल करेक्ट। इसका मतलब है कि hybridisation और वेस्पर थ्योरी इन दोनों का कहीं ना कहीं कनेक्शन है। ठीक है, अब इस कनेक्शन को स्टडी करेंगे। दूसरी चीज़ हम क्या पढ़ेंगे इससे, हम पढ़ेंगे बॉन्डिंग ऑफ ऑर्बिटल्स। हमने अभी क्या देखा था वीबीटी के अंदर कि जो मेरे पास कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन हो रही है that is because of overlapping of orbitals. अब वो ऑर्बिटल्स कैसे ओवरलैप हो रहे हैं वो हमने देखा था वीबीटी के अंदर। और वो जो ऑर्बिटल्स ओवरलैप हो रहे हैं वो ऑर्बिटल्स किस टाइप के हैं वो हमने यहाँ देखा कि वो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं। अब उन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के ओवरलैपिंग होगी तो क्या होगा, बॉन्डिंग होगी। तो बस हमें यहाँ पर बॉन्डिंग ऑफ ऑर्बिटल्स को स्टडी करना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि hybridisation और वेस्पर थ्योरी में क्या रिलेशन है। देखो, जब हम वेस्पर थ्योरी को स्टडी कर रहे थे, वेस्पर थ्योरी भी हमें ज्योमेट्री के बारे में बता रही थी कि मेरा मॉलिक्यूल किस ज्योमेट्री में एग्जिस्ट करेगा, उसकी क्या अरेंजमेंट होगी, उसकी क्या ओरिएंटेशन होगी। और वो हम कैसे निकाल पा रहे थे, VSEP नंबर के थ्रू। कि अगर मेरे पास VSEP नंबर ये है, उससे मैं बताऊंगी कि मेरे पास इस, मेरे जो मॉलिक्यूल है इसकी ज्योमेट्री ये होगी। तो बिल्कुल यहाँ VSEP नंबर से हम ज्योमेट्री कैलकुलेट करके बता रहे थे, ज्योमेट्री बता रहे थे, अरेंजमेंट बता रहे थे, और वही ज्योमेट्री हमें यहाँ hybridisation में बतानी है। तो इसका मतलब है VSEP नंबर और hybridisation के बीच में कुछ रिलेशन है, क्योंकि VSEP नंबर ही आपकी ज्योमेट्री बता रही है और hybridisation भी ज्योमेट्री बता रही है। तो VSEP नंबर और hybridisation में क्या लिंक हुआ? देखो, VSEP नंबर हम कैलकुलेट कैसे कर रहे थे, VSEP number को हमने Z से रिप्रेजेंट करा था और इसको हमने कैलकुलेट कैसे किया था? Z is equals to half number of valence electrons on central atom plus अगर कोई नेगेटिव चार्ज हो, माइनस अगर आपके पास कोई पॉजिटिव चार्ज हो, and plus number of monovalent atoms. ऐसे हमने Z की वैल्यू को कैलकुलेट करा था और हमने बताया था कि अगर मेरे पास Z की वैल्यू 2 होगी तो उस टाइम पर ज्योमेट्री क्या होगी? लीनियर। अगर Z की वैल्यू 3 होगी तो ज्योमेट्री होगी ट्राइगोनल प्लेनर। Z की वैल्यू 4 होगी तो हमारे पास ज्योमेट्री होगी टेट्राहेड्रल। अब इस Z की वैल्यू से हम hybridisation निकालेंगे, यानी अब मैं बताएंगे, हम अब बताएंगे कि Z की वैल्यू अगर मेरी 2 होगी तो hybridisation क्या होगी, अगर Z की वैल्यू 3 होगी तो hybridisation क्या होगी, और Z की वैल्यू 4 होगी तो hybridisation क्या होगी। जब Z की वैल्यू 2 है उस टाइम पर हम बोलेंगे कि हमारे पास hybridisation है sp, Z की वैल्यू 3 में hybridisation है sp2 और 4 में हमारे पास hybridisation है sp3। सबसे पहले इन तीन hybridisation को ही स्टडी करते हैं कि ये hybridisation क्या है और किस तरीके से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम इतने टाइम से hybridisation hybridisation कर रहे हैं, तो hybridisation के कुछ जनरल फीचर्स और देख लेते हैं कि कंडीशंस क्या-क्या हैं hybridisation के लिए। हमारे पास फर्स्ट फीचर है number of hybrid orbitals is equals to the number of atomic orbitals that get hybridised. इसका क्या मतलब है कि जैसे मान लो आपके पास आपका हाइब्रिड ऑर्बिटल है sp ऑर्बिटल, अब ये किसके कॉम्बिनेशन से हुआ है? एक s और एक p ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से। इसका मतलब है आपके दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स पार्टिसिपेट करें hybridisation में, तो आपके पास जो नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनकर आएंगे वो भी दो ही बनेंगे। यानी कि अगर s और p कंबाइन करके sp हाइब्रिड ऑर्बिटल बना रहे हैं तो आपके दो sp हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे। सेकेंड पॉइंट में क्या बोला है, hybrid orbitals are always equivalent in energy and shape. इसका क्या मतलब है, जैसे यहाँ से आपके पास दो sp हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आए थे ना, अब वो दोनों sp हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हमारे पास उनकी एनर्जी भी सेम होगी और उनकी शेप भी सेम होगी। पहले हमारे पास s और p के कॉम्बिनेशन से हाइब्रिड ऑर्बिटल बने था, जिसके अंदर s की शेप अलग थी, s की एनर्जी अलग थी, और p की शेप अलग थी और p की एनर्जी भी डिफरेंट थी। लेकिन अब इनके कॉम्बिनेशन से जो मेरे पास sp ऑर्बिटल आया है उस sp ऑर्बिटल की एनर्जी भी सेम मिलेगी और शेप भी मिलेगी सेम दूसरे sp ऑर्बिटल से, क्योंकि मेरे पास दो एटॉमिक ऑर्बिटल से दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे।
थर्ड पॉइंट में क्या बोला है? The hybrid orbitals are more effective in forming stable bonds than the pure atomic orbitals. इसका क्या मतलब है कि जो मेरे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आए हैं एटॉमिक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से, वो ज़्यादा स्टेबल है, उनकी एनर्जी भी कम है और उनसे जो मेरे पास बॉन्ड फॉर्मेशन होगी वो ज़्यादा इफेक्टिव और स्टेबल बॉन्ड फॉर्मेशन होगी एज कंपेयर टू अगर मैं एटॉमिक ऑर्बिटल से बॉन्ड फॉर्मेशन करूँ। तभी तो हम हाइब्रिड ऑर्बिटल से बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं। अगर वही एटॉमिक ऑर्बिटल स्टेबल बॉन्ड बना देते तो हम हाइब्रिड ऑर्बिटल्स का यूज ही क्यों करते। नेक्स्ट पॉइंट में क्या बोला है? Hybrid orbitals formed get arranged in such a manner that minimum repulsion stage is obtained after overlapping with combining atomic orbitals. इस लाइन का क्या मतलब है कि हमारे पास जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बने हैं, अब उन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स से मेरे पास बॉन्डिंग होगी, मॉलिक्यूल बनेगा। अगर वो मॉलिक्यूल फॉर्म हो रहा है तो मुझे उन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को इस तरीके से अरेंज करना पड़ेगा कि उन ऑर्बिटल्स के बीच में मिनिमम रिपल्शन हो, मतलब उनकी रिपल्शन अब कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि अगर रिपल्शन ज़्यादा हुई तो मॉलिक्यूल स्टेबल ही नहीं होगा। जैसे हमने वेस्पर थ्योरी के टाइम पे नहीं पढ़ा था कि मेरे बॉन्ड्स इस तरीके से अरेंज करो कि उनके बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस हो जाए और मिनिमम रिपल्शन हो जाए। वही चीज़ हम यहाँ देख रहे हैं कि मेरे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को मैं इस तरीके से अरेंज करूँ कि जो मेरा मॉलिक्यूल फॉर्म हो उस मॉलिक्यूल के अंदर रिपल्शन मिनिमम हो। रिपल्शन मिनिमम होगी तब उनकी ओवरलैपिंग और ज़्यादा इफेक्टिव होगी और ज़्यादा अच्छा मॉलिक्यूल बनेगा और ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल बनेगा। अब नेक्स्ट देखते हैं conditions for hybridisation. First condition क्या है? The orbitals present in the valence shell of the atom are hybridized. इसका क्या मतलब है कि जो हम हाइब्रिड ऑर्बिटल्स फॉर्म कर रहे हैं एटॉमिक ऑर्बिटल्स के कॉम्बिनेशन से, तो वो एटॉमिक ऑर्बिटल्स हमें कौन से लेने हैं? वैलेंस शेल के एटॉमिक ऑर्बिटल्स लेने हैं, जिसके कॉम्बिनेशन से हम हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको यहाँ वैलेंस शेल ऑर्बिटल्स को ही कंसिडर करना है, क्योंकि हमारे पास बॉन्डिंग में हमेशा वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स ही पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट कंडीशन में क्या बोला है? The orbitals undergoing hybridization should have almost equal energy. यानी कि जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स आप कंबाइन कर रहे हो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाने के लिए, उन एटॉमिक ऑर्बिटल्स की सिमिलर एनर्जी होनी चाहिए। ये तो हमने अभी साइलेंट फीचर्स वाले पार्ट में भी देखा था। तो ये सेम पॉइंट है कि आपके जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन कर रहे हैं उनकी एनर्जी नियरली सेम होनी चाहिए। मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल सेम हो। जैसे हमने देखा था कि एस और पी ऑर्बिटल कंबाइन करते हैं तो उनकी एनर्जी में थोड़ा सा डिफरेंस है, बट वो थोड़ा सा डिफरेंस चलेगा जिससे आपके पास जो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा वो सेम एनर्जी का होना चाहिए।
थर्ड कंडीशन हमें क्या बोल रही है? Promotion of electron is not essential condition prior to hybridization. अब इसका क्या मतलब है? देखो, हमने वीबीटी में क्या पढ़ा था कि ऑर्बिटल्स का अगर ओवरलैप हमें दिखाना है तो उसके लिए मेरे पास ऑर्बिटल्स कैसे होने चाहिए? हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स होने चाहिए। और यहाँ मुझे एसपी ऑर्बिटल्स की मिक्सिंग करनी है जिससे मेरे पास एक हाइब्रिड ऑर्बिटल क्रिएट होगा। तो अगर मुझे एसपी ऑर्बिटल्स की मिक्सिंग करनी है और मेरे पास कोई भी एटम होता है उसका यूजुअली जो एस सबशेल होता है वो ऑर्बिटल फुली फिल्ड होता है।
तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करना पड़ेगा हायर ऑर्बिट के लिए, ताकि उसके अंदर वो हाफ फिल्ड हो जाए। तब हम हाफ फिल्ड उसे क्रिएट कर देते हैं। बट इस पॉइंट में क्या बोला है, इस पॉइंट में ये बोला है कि इसको एक्साइट करना हमेशा ज़रूरी नहीं है। मतलब आप बिना एक्साइट करे भी उसकी hybridisation कैलकुलेट कर सकते हो, उन ऑर्बिटल्स को यूज कर सकते हो बिना एक्साइट करे। सो यहीं पर यहाँ, यहाँ पर यही बोला है, promotion of electron is not essential condition. मतलब हमेशा इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करना to the next higher orbital is not necessary. आप बिना एक्साइट करे भी उसे hybridisation में पार्टिसिपेट करवा सकते हो। फोर्थ कंडीशन में क्या बोला है, it is not necessary that only half filled orbitals participate in hybridization. In some cases even fully filled orbitals of valence shell take part in hybridization. देखो अब इसका क्या मतलब है, हमने ऊपर वाले पॉइंट में पढ़ा था कि हमें इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर बार ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि आप उसका हाफ फिल्ड ही ऑर्बिट hybridisation में पार्टिसिपेट करवाओ। तो यहाँ पर भी वही चीज़ बोली है, अगर आप इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करते हो, एक्साइट क्यों करते हो, ताकि ऑर्बिटल के अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन बच जाए, और एक इलेक्ट्रॉन का मतलब है कि ऑर्बिटल हाफ फिल्ड है, और दो इलेक्ट्रॉन्स का मतलब है ऑर्बिटल फुली फिल्ड है। तो यहाँ पर भी आपको वही बोला है कि आप यहाँ पर फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स को यूज़ कर सकते हो hybridisation के लिए, यानी फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स का भी यूज़ किया जा सकता है हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्मेशन के लिए। अब इन दोनों पॉइंट्स को आप यूज़ कहाँ करोगे? देखो यूजुअली तो हमें ये देखने को नहीं मिलेंगे ये पॉइंट्स, क्योंकि हम जब नॉर्मल एसपी और sp2, sp3 hybridization को स्टडी करेंगे, उन hybridisation के अंदर हमें ये थर्ड और फोर्थ पॉइंट देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन जब हम कोई ऐसे मॉलिक्यूल को स्टडी करेंगे जहां पर जिस मॉलिक्यूल में लोन पेयर एग्जिस्ट करता होगा, उस टाइम पर आपका यहाँ पे थर्ड पॉइंट भी एप्लीकेबल होगा और फोर्थ पॉइंट भी एप्लीकेबल होगा। आप ना ही इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करोगे हायर ऑर्बिटल के लिए और ना ही आप उसको हाफ फिल करोगे, यानी आप उसकी फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल की पार्टिसिपेशन करवाओगे हाइब्रिड ऑर्बिटल की फॉर्मेशन में।
देखो अब आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जब आप एटॉमिक ऑर्बिटल्स को कंबाइन करते हो तो आपके हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनते हैं। अब हमने क्या बताया था कि हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की सेम शेप होती है, तो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को आप किस तरीके से रिप्रेजेंट करोगे, उन्हें आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करोगे। आप जहां पर भी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को बनाओगे उसको आप इस तरीके से ड्रॉ करोगे, यानी अगर आपके एस और पी ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से, ये एस ऑर्बिटल है और ये पी ऑर्बिटल है, इसके कॉम्बिनेशन से अगर आपके पास sp hybridised ऑर्बिटल बन रहा है, जो कि दो बनेंगे क्योंकि दो एस और पी एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन कर रहे हैं, तो वो आपका इस तरीके से होगा। ये एक sp ऑर्बिटल है और ये दूसरा sp ऑर्बिटल है। आप इनको इस तरीके से ड्रॉ करोगे, ये आपके पास sp hybridised ऑर्बिटल्स हैं।
अब आपके इस हाइब्रिड ऑर्बिटल की फॉर्मेशन कैसे हुई? देखो, जब हमारा एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल ओवरलैप करता है तो यहाँ पर जब ओवरलैपिंग हो रही है आपकी, तो ये एस ऑर्बिटल पी ऑर्बिटल के एक लोब के साथ ओवरलैप करेगा। तो जब ये इसके साथ ओवरलैप करेगा तो ये इस तरीके से ओवरलैप करेगा।
और इस ओवरलैपिंग में क्या होगा, आपका जो एस और पी ऑर्बिटल है ये मिक्स हो जाएगा और पी का सिर्फ एक साइड वाला लोब मिक्स होगा, जिसकी वजह से आपका एक साइड वाला लोब तो बल्ज्ड आउट हो जाएगा, यानी बड़ा हो जाएगा साइज में, और जो दूसरी साइड वाला लोब है वो छोटा हो जाएगा साइज में। तो आपका जो ओवरऑल शेप बन के आएगी एस और पी ऑर्बिटल के मिक्सिंग से, वो इस तरीके की बन के आएगी, क्योंकि ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर तो आपके पास एस और पी ऑर्बिटल का जो आपका एक साइड का लोब है वो मिक्स होकर एक बड़ा लोब बन गया, और दूसरी साइड वाला जो ये है ये आपका पी ऑर्बिटल का वो लोब है जो मिक्स नहीं हुआ, यानी जो ऑपोजिट साइड वाला लोब है जो एस ऑर्बिटल के साथ मिक्स नहीं हुआ वो साइज में उतना ही रह गया और दूसरे वाले का साइज बड़ा हो गया। तो इस वजह से हम hybridisation के अंदर जो हमारे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल की फॉर्मेशन होती है उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं।
तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एसपी hybridisation से। एसपी hybridisation के अंदर आपके पास हाइब्रिड ऑर्बिटल्स क्या है, एसपी। इसका मतलब है कि आपने एस और पी के कॉम्बिनेशन से एक ऑर्बिटल बनाया है। अब एस और पी के कॉम्बिनेशन से बनाए तो इसका मतलब है कि आपके पास 50% उसमें एस होगा और 50% पी होगा, क्योंकि दोनों ही यूज़ हो रहे हैं एक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन के लिए। तो 50% ये यूज़ होगा और 50% ये यूज़ होगा। इसका मतलब है कि एक एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर 50% तो आपके पास एस कैरेक्टर होगा और 50% ही पी कैरेक्टर होगा। एस कैरेक्टर और पी कैरेक्टर का क्या मतलब है कि 50% उसके अंदर एस ऑर्बिटल का कॉम्बिनेशन होगा और 50% उसके अंदर पी ऑर्बिटल का कॉम्बिनेशन होगा। अब यहाँ पर जो मैं ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन करूंगी जिससे मैं हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाऊंगी, मैं रेफरेंस एक्सिस लेकर चल रही हूँ पी एक्स। आप कोई भी एक्सिस ले सकते हो, आपकी बुक्स में पी जेड गिवन है, बट हम पी एक्स को ले रहे हैं ताकि हम जो ऑर्बिटल्स की कॉम्बिनेशन है वो थोड़ी मेसी ना दिखे। अभी मैं दिखाऊंगी आपको कि किस तरीके से कंबाइन करते हैं, आपको समझ आएगा कि हम किस ये पी वाई पी एक्स को क्यों यूज़ कर रहे हैं। आप पी वाई भी यूज़ कर सकते हो, पी एक्स भी यूज़ कर सकते हो। पी एक्स छोड़ो, आप ऐसे बोल दो कि आपने एक्स एक्सिस ली है अपनी रेफरेंस। आप कोई भी एक्सिस ले सकते हो, वाई भी ले सकते हो, जेड भी ले सकते हो। मैंने एक्स एक्सिस ली है। आप लोगों की बुक्स में जेड एक्सिस को रेफरेंस लिया हुआ है, NCERT में हम एक्स एक्सिस को लेके कर रहे हैं, बिल्कुल सेम, कुछ डिफरेंस नहीं आएगा, बस वहाँ जहाँ एक्स है वहाँ आप जेड कर देना। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं B E C L two के एग्जाम्पल से। B E C L two के अंदर आपके पास सेंट्रल एटम क्या है, बेरिलियम। सेंट्रल एटम बेरिलियम है, इसका मतलब आपको बेरिलियम के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाने पड़ेंगे, क्योंकि वो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके क्लोरीन के ऑर्बिटल्स के साथ कंबाइन करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास बेरिलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है? बेरिलियम का एटॉमिक नंबर होता है 4।
और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? One s two, two s two. तो अगर मैं इसे ड्रॉ करूँगी तो वो किस तरीके से होगा? देखो मैं यहाँ बेरिलियम ड्रॉ कर रही हूँ, ये इसका वन एस ऑर्बिटल है और ये इसका टू एस ऑर्बिटल है। वन एस ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ऑपोजिट स्पिन में लाई करते हैं एक ऑर्बिटल के अंदर, और टू एस के अंदर भी दो और, और इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये तो हमारी है ग्राउंड स्टेट। ग्राउंड स्टेट का मतलब है कि अभी इसके अंदर कोई इलेक्ट्रॉन की एक्साइटेशन नहीं हो रही है, फिलहाल ये अपनी ग्राउंड स्टेट में जैसे एग्जिस्ट करता है बिल्कुल वैसे। अब इसके अंदर वैलेंस शेल कौन सा होगा? वैलेंस शेल हमारे पास ये सेकंड शेल होगा। अब इस सेकंड शेल के अंदर क्या सिर्फ two s orbital, two s sub shell होता है? नहीं, टू पी भी होता है, पर यहाँ फिलहाल टू पी के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन्स है। टू पी भी होता है तो मैं यहाँ टू पी भी ड्रॉ कर सकती हूँ। और पी के अंदर हमारे पास तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, P X, P Y and P Z. अब इसके अंदर मेरे पास फिलहाल कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, लेकिन अगर मुझे एस पी कॉम्बिनेशन करना है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर hybridisation हम कौन सी बता रहे हैं, एस पी hybridisation, तो अगर मुझे एस पी कंबाइन करना है तो इसका मतलब है कि मेरे पास एस ऑर्बिटल भी होना चाहिए और पी ऑर्बिटल भी होना चाहिए, एटॉमिक ऑर्बिटल्स। तो उसके लिए मुझे इलेक्ट्रॉन की एक्साइटेशन करनी पड़ेगी। यानी अब हम बात करेंगे बेरिलियम की एक्साइटेड स्टेट की। एक्साइटेड स्टेट का क्या मतलब होता है? एक इलेक्ट्रॉन आपका ग्राउंड स्टेट जिस भी लेवल पर था उससे एक्साइट होकर एक हायर लेवल पर चला गया। अब इसकी एक्साइटेड स्टेट कैसे बनाएंगे हम? देखो ये मेरे पास वन एस ऑर्बिटल है, ये टू एस है और ये आपके पास टू पी है। अब इसके अंदर हमारे पास वन एस में तो दो इलेक्ट्रॉन्स थे, मुझे यूज़ करना है वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स। वैलेंस शेल मेरे पास सेकंड है तो मैं सिर्फ सेकंड ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को ही, जो टू एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स हैं उन्हें ही एक्साइट करूंगी। तो यहाँ मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है, ये एक्साइट होकर टू पी में चला गया, क्योंकि आपके पास जो नेक्स्ट सबशेल वैकेंट है वो टू पी ही है। एक्स वाई एंड जेड। अब इसके अंदर मैं ये जो मेरे पास एक्स और ये एस वाला ऑर्बिटल है, इनको यूज़ करूंगी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाने के लिए। और जब मैं इनकी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन करूंगी उस टाइम पर मेरे पास उस हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर जो ऑर्बिटल्स मेरे फॉर्म होंगे उनकी एनर्जी सेम होगी। तो अब मेरे पास बेरिलियम का मैं हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाऊंगी और ये हाइब्रिड ऑर्बिटल कौन सी hybridisation का होगा? एस पी hybridisation. तो इसके अंदर वन एस तो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, वो तो ऐसा का ऐसा रहेगा। फिर हमारे पास एक हाइब्रिड ऑर्बिटल की फॉर्मेशन होगी जिसमें दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन करके दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बना रहे हैं और सबसे ऊपर मेरे पास दो टू पी ऑर्बिटल्स मेरे अभी वैकेंट है, क्योंकि इन दोनों को मैंने यूज़ नहीं करा, इन दोनों को यूज़ करा है, उनकी एनर्जी ये हो जाएगी। इनकी एनर्जी मेरी टू पी एक्स और वाई और जेड से कम क्यों है? क्योंकि मेरे एक्स और एस के कॉम्बिनेशन से, पी एक्स और एस के कॉम्बिनेशन से मेरे पास जो एनर्जी आएगी वो कहीं इन दोनों के बीच में लाई करेगी, तो वो एनर्जी मेरी यहाँ पर लाई करती है।
अब अगर मैं इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स फिल करूंगी तो वन एस के अंदर तो दोनों आ जाएंगे, यहाँ पर मेरे पास ये इलेक्ट्रॉन्स आएंगे और ये दोनों मेरे पास कैसे हैं, एस पी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं, और ये है मेरे पास टू पी जिसमें ये वाई है और ये जेड है, तो ये मेरे पास वैकेंट है। यहाँ तो मुझे पता लग गया कि मेरे पास ये हाइब्रिड ऑर्बिटल कैसे फॉर्म हुए और इन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की सेम एनर्जी है। सेम एनर्जी का क्या मतलब है, इनका क्या नाम होगा, डीजनरेट ऑर्बिटल्स। अब मुझे क्या करना है, ये मेरे जो एस पी ऑर्बिटल्स बने हैं इसको अगर मैं फिगर की फॉर्म में दिखाऊंगी तो वो कैसे बनेगा। देखो, एक एस दूसरा पी कंबाइन करके आपको एस पी ऑर्बिटल देंगे। अब ये एस पी ऑर्बिटल मैं किस एक्सिस में ले रही हूँ, एक्स एक्सिस में। दैट मीन्स यहाँ मैं पी एक्स का कॉम्बिनेशन कर रही हूँ। तो ये मेरे पास एस ऑर्बिटल है, इसके अंदर तो आपकी कुछ नहीं होती एक्सिस के अलावा, क्योंकि यहाँ पर आपके पास जो ये एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है और ये आपकी जेड एक्सिस है। ये सब इस तरीके से, ये तो सेंटर में लाई करता है, तो स्फेरिकल शेप का होता है। और जब हम पी एक्स को बनाएंगे तो पी एक्स हमारा एक्स एक्सिस पर लाई करेगा। ये हो गया मेरा पी ऑर्बिटल। अब इसके कॉम्बिनेशन से मेरे पास क्या बनेगा, एस पी ऑर्बिटल बनेगा। और एस पी मेरा किस एक्सिस पर बनेगा, एक्स एक्सिस के ऊपर बनेगा, क्योंकि हम एक्स एक्सिस पर बना रहे हैं, उसको रेफरेंस लेके कर रहे हैं। और मैंने बताया था कि हाइब्रिड ऑर्बिटल की शेप कैसी होती है, हाइब्रिड ऑर्बिटल की शेप होती है इस तरीके से। तो यहाँ पर मैं दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाऊंगी एस पी हाइब्रिडाइज्ड, क्योंकि मेरे पास दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स आए हैं। तो वो किस तरीके से बनेंगे, एक ये बन गया और दूसरा आपका ये बन गया। ये आपके पास दो एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन गए along Z X, along X axis, क्योंकि हमने यहाँ पर एक्स एक्सिस को रेफरेंस एक्सिस लिया है। अब इसको मुझे कंबाइन करना है क्लोरीन के ऑर्बिटल्स के साथ, ताकि मेरे पास यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन हो सके। अब ये देखो, ये कैसे है यहाँ पे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब हम इसको कंबाइन करेंगे क्लोरीन के ऑर्बिटल के साथ, क्योंकि मुझे B E C L two molecule बनाना है। अब हम क्लोरीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 17। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. Three P five का क्या मतलब है, ये पी ऑर्बिटल है मेरे पास, इसके अंदर one two three four five. Half filled orbital कौन सा है मेरे पास, ये। तो ये ऑर्बिटल जो है, ये एटॉमिक ऑर्बिटल उस हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करेगा, ओवरलैप करेगा टू फॉर्म द बॉन्ड्स। अब आप बोलोगे कि मैम हमने बेरिलियम का तो हाइब्रिड ऑर्बिटल कंसीडर किया, तो हम क्लोरीन का हाइब्रिड ऑर्बिटल क्यों नहीं कंसीडर कर रहे, ये तो हम एटॉमिक ऑर्बिटल ले रहे हैं।
क्योंकि जब हम hybridisation निकालते हैं तो हम सेंट्रल एटम की hybridisation निकालते हैं और उस हाइब्रिड ऑर्बिटल का हम कॉम्बिनेशन करते हैं एटॉमिक ऑर्बिटल के साथ ताकि मेरे पास बॉन्ड फॉर्म हो। इस वजह से हम इसका तो हाइब्रिड ऑर्बिटल कंसिडर करेंगे, लेकिन जो हमारे पास इसका को हमारे पास जो पेरिफेरल एटम्स होंगे जिसके साथ मुझे बॉन्ड फॉर्म करना है वो हम लेंगे एटॉमिक ऑर्बिटल। तो इस वजह से मैंने क्लोरीन का एटॉमिक ऑर्बिटल कंसिडर करा है और बेरिलियम का हाइब्रिड ऑर्बिटल कंसिडर करा है। अब अगर मैं एक्स एक्सिस ले रही हूँ तो मैं ये कह सकती हूँ कि लेट से यहाँ पर एक्स वाई जेड डिस्ट्रीब्यूटेड है इलेक्ट्रॉन्स में। लेट से कि मैंने जो एक इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करा है ये पी एक्स में डिस्ट्रीब्यूट करा है। अगर पी एक्स में डिस्ट्रीब्यूट करा है तो मेरा पी एक्स का ही कॉम्बिनेशन होगा यहाँ पर, क्योंकि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग तो पी एक्स ऑर्बिटल ही है मेरे पास। तो बस अब हम यहाँ पर उसको ड्रॉ करेंगे। ये तो हो गया मेरे पास बेरिलियम का एटॉमिक ऑर्बिट हाइब्रिड ऑर्बिटल, और इसके साथ कंबाइन कर रहा है ये पी ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन। दो क्लोरीन एटम्स हैं तो दो तरफ से कॉम्बिनेशन होगी मेरी यहाँ पर। ये एक पी ऑर्बिटल है, ये दूसरा पी ऑर्बिटल है, और दोनों को हमने एक्स लिया है क्योंकि मेरे पास जो ये एक्सेस ली है मैंने वो एक्स एक्सेस ली है। इसके अंदर यहाँ पर मेरे पास ये बेरिलियम है और ये मेरे पास क्लोरीन एटम्स है। तो अगर मैं इसको हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्म में B C B C L two का स्ट्रक्चर दिखाऊंगी तो वो किस तरीके से होगा, ये होगा। और ये कैसा स्ट्रक्चर है मेरे पास, लीनियर स्ट्रक्चर है। और इस स्ट्रक्चर की hybridisation क्या है, एस पी hybridisation, क्योंकि यहाँ हम एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को यूज़ कर रहे हैं एटॉमिक ऑर्बिटल्स के कॉम्बिनेशन कंबाइन करने के लिए और उससे बॉन्ड फॉर्मेशन करने में। तो ये तो था हमारे पास S P orbital, S P hybridisation. S P hybridisation का एक एग्जाम्पल B C L two हमने देख लिया। अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारे पास सी टू एच टू आएगा यहाँ पर, सी टू एच टू, जो कि एस पी हाइब्रिडाइज्ड हमारे पास स्ट्रक्चर है। अब एस पी हाइब्रिडाइज्ड का क्या मतलब है कि यहाँ पर मेरे पास एस और पी ऑर्बिटल कंबाइन कर रहे हैं, जिसका मतलब है कि मेरे पास यहाँ फिफ्टी परसेंट एस कैरेक्टर है और फिफ्टी परसेंट पी कैरेक्टर है। तो फिफ्टी परसेंट एस कैरेक्टर और फिफ्टी परसेंट पी कैरेक्टर के लिए हम सबसे पहले कार्बन से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि कार्बन मेरे पास यहाँ सेंट्रल एटम होगा। कार्बन की हमारे पास एटॉमिक नंबर क्या होता है, सिक्स, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, one S two, two S two, two P two. अब इसको ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले हम कार्बन को ड्रॉ करेंगे उसके ग्राउंड स्टेट में। ग्राउंड स्टेट के लिए सबसे पहले वन एस ऑर्बिटल, फिर टू एस और फिर टू पी।
और इस टू पी के अंदर X, Y and Z. Electrons को ड्रॉ करते हैं, ये दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ, ये दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ, और यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। अब मुझे कॉम्बिनेशन क्या करना है, एस पी का। अगर एस पी का कॉम्बिनेशन करना है तो मेरे पास ये जो एस ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसको मुझे सिंगल करना पड़ेगा, तभी तो हाफ फील्ड होगा और हाफ फील्ड से मेरे पास एस पी hybridisation बनेगी। दैट मीन्स मुझे इसे एक्साइट करना पड़ेगा, प्रमोट करना पड़ेगा हायर लेवल पर। प्रमोशन के लिए मैं क्या करूँगी, एक्साइटेशन स्टेट पर जाएंगे। तो अब हम कार्बन की बात करेंगे एक्साइटेड स्टेट में। ये मेरे पास है यहाँ पर वन एस, फिर टू एस और फिर बन रहा है टू पी। अब इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करेंगे तो वन एस के अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन्स, टू एस में से मैं एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कर रही हूँ। अब वो जो एक्साइट होगा वो कहाँ होगा, नेक्स्ट मेरे पास वैकेंट कहाँ है, जेड एक्सिस पे, तो पी जेड में वो एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा और बाकी आप ऐसे ही अपने इलेक्ट्रॉन्स को फिल करोगे। अगर आपको एस पी कॉम्बिनेशन करना है दैट मीन्स आप इन दोनों को यूज़ करोगे hybridisation के लिए। इन दोनों को hybridisation के लिए यूज़ करोगे तो आपके पास हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के टाइम पर यहाँ पर आपकी क्या हो रहे हैं, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन रहे हैं। और वो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स किस hybridisation में, एस पी hybridisation के अंदर है। तो उसके अंदर सबसे पहले तो ये वन एस और फिर उसके बाद ये दो कंबाइन करके, दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन करके दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बना रहे हैं और ऊपर मेरे दो टू पी ऑर्बिटल्स रह गए जो है वाई और जेड में। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स, ये एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ एक एक इलेक्ट्रॉन। ये दोनों मेरे एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं और ये मेरे पास है टू पी अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल, क्योंकि ये कैसा है, इसके अंदर कोई hybridisation नहीं हुई है तो ये है अनहाइब्रिडाइज्ड। अब यहाँ पर मेरे पास एक कैच है, एक तो मेरे पास अनहाइब्रिड ऑर्बिटल बन रहे हैं और दूसरे मेरे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन रहे हैं। तो इसका मतलब ये तो मुझे पता लग गया कि हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की एनर्जी कम होती है as compare to unhybrid orbitals, क्योंकि ये जो अरेंजमेंट हम कर रहे हैं एनर्जी के बेसिस पे कर रहे हैं, पहले सबसे लो एनर्जी और ऐसे ऊपर जाते जाते सबसे हाई एनर्जी। तो मुझे ये तो पता लग गया कि मेरे पास यहाँ पर एस पी की कॉम्बिनेशन होनी है और मुझे पता है कि एस पी कैसे कंबाइन करता है, लीनियर फॉर्म में कंबाइन करता है। तो लीनियर फॉर्म में वो किस तरीके से कंबाइन करेगा, मेरे पास क्या स्ट्रक्चर बनेगा, तो मेरे पास एक ये कार्बन एटम है, इसके मैंने दो एस पी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स बना दिए, ये तो एस पी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हो गए। अब मेरे पास इसके अंदर दो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स भी तो थे, एक वाई एक्सिस में था और एक जेड एक्सिस में था।
अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स तो आपका उसी शेप में रहेगा जिसमें एग्जिस्ट करता है। ये तो आ गया आपका पी वाई। और पी जेड कैसे बनेगा? वो थोड़ा सा टेढ़ा बनेगा क्योंकि उसके अंदर जेड एक्सिस पे ड्रॉ होगा वो। ये बन गया आपका पी जेड। तो ये तो एक कार्बन हो गया आपका, ऐसे ही आपका दूसरा कार्बन होगा। अब इन एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर तो एक एक इलेक्ट्रॉन था ना, और ऐसे ही इनके अंदर भी एक एक इलेक्ट्रॉन था। ये आपने एक एक इलेक्ट्रॉन ड्रॉ कर दिए। अब इसके बाद आप जब कंबाइन करोगे इसको दूसरे कार्बन एटम के साथ, क्योंकि मेरे पास मॉलिक्यूल क्या है सी टू एच टू, यानी यहाँ पर आपको हाइड्रोजन और दूसरे कार्बन के साथ कंबाइन करना है एक कार्बन को। तो अगर एक कार्बन इस तरीके से है तो दूसरा कार्बन भी इसी फॉर्म में होगा, तो हम दूसरा कार्बन भी इसी फॉर्म में ड्रॉ कर देते हैं। ये तो बन गए मेरे दो अलग-अलग कार्बन्स। अब इनकी कॉम्बिनेशन कैसे होगी, देखो ये दोनों कंबाइन करके, ये भी sp है और ये भी sp है, ये दोनों हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कंबाइन करके बनाएंगे सिग्मा बॉन्ड, और ये हाइब्रिड ऑर्बिटल दोनों हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेंगे और उसके साथ सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी। यानी यहाँ से मुझे पता लगा कि अगर मेरे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स ओवरलैपिंग में यूज हो रहे हैं तो आपके पास सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है, और जब आप अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स को यूज करते हो ओवरलैपिंग के लिए तब आपके पास पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। तो पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन किसके बीच में होगी? इन दो ऑर्बिटल्स के बीच में, एटॉमिक ऑर्बिटल्स के बीच में, और इन दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स के बीच में। यानी यहाँ से इसके साथ कॉम्बिनेशन होगा और इसका इसके साथ कॉम्बिनेशन होगा। तो अब हम इसको ड्रॉ करते हैं किस तरीके से बनेगा। देखो मेरे पास ये एक कार्बन एटम का स्ट्रक्चर है, ये तो उसके बन गए हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, करेक्ट। ये दूसरे वाले हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कार्बन के इसके साथ क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे, और इसके अंदर हमारे पास एक तो पी वाई ऑर्बिटल है जो कि अनहाइब्रिडाइज्ड है, और एक हमारे पास है पी जेड ऑर्बिटल जो कि अनहाइब्रिडाइज्ड है। इसको मैं ऐसे डॉटेड फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रही हूँ ताकि आप डिस्टिंग्विश कर सको पी वाई और पी जेड के बीच में। अब इसके अंदर हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स थे ना, एक इलेक्ट्रॉन इसमें, एक यहाँ पर, दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ हो जाएंगे क्योंकि एक इससे आ गया, एक इससे आ गया, एक यहाँ था और एक एक इलेक्ट्रॉन आपके यहाँ थे। अब यहाँ पर मुझे हाइड्रोजन के साथ कॉम्बिनेशन करना है इनका। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, वन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, वन एस वन, यानी ये एस ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करेगा। तो ये मेरे पास हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल आता है।
और हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल भी अपने साथ एक इलेक्ट्रॉन लेकर आता है। तो ये आपके कॉम्बिनेशन से बन गए, यहाँ पर एक सी एच बॉन्ड की फॉर्मेशन, यहाँ एक सी एच बॉन्ड की फॉर्मेशन और यहाँ सी सी बॉन्ड की फॉर्मेशन। ये तीनों आपके बने हैं सिग्मा बॉन्ड्स। अब पाई बॉन्ड बच गए, क्योंकि अभी तो आपके पास अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स बचे हैं। तो इन अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स के अंदर आप पी वाई को तो कंबाइन करोगे पी वाई के साथ, ऊपर नीचे से दोनों तरफ से शो करोगे आप इसको जब आप ड्रॉ करोगे ना, और ऐसे ही पी जेड को कंबाइन करोगे, पी जेड को फिर मैं डॉटेड लाइन से दिखा रही हूँ। ये दो आपके पास बने पाई बॉन्ड्स, यानी यहाँ पर आपके पास ये जो बीच में बॉन्ड फॉर्म हुआ ये सिग्मा बॉन्ड है, और ये जो दो बॉन्ड्स फॉर्म हुए ये आपके हैं पाई बॉन्ड्स। ये है आपका सी टू एच टू का स्ट्रक्चर। सी टू एच टू अगर हम उसको बॉन्डेड फॉर्म में दिखाते हैं, सिर्फ लाइंस की फॉर्म में, तो कैसे ड्रॉ करते हैं हम उसे? इसी तरीके से ड्रॉ करते हैं ना। इसमें बीच में एक सिग्मा बॉन्ड होता है, दो पाई बॉन्ड्स होते हैं। यहाँ पर भी वही है, बीच में एक सिग्मा बॉन्ड है, दो पाई बॉन्ड्स हैं, और हाइड्रोजन के साथ दोनों तरफ सिग्मा बॉन्ड्स हैं, ये भी सिग्मा बॉन्ड्स हैं। तो ये तो हमारे पास मॉलिक्यूल आ गया सी टू एच टू का। हमने एस पी hybridisation को स्टडी कर लिया। अब हम चलते हैं एस पी टू hybridisation की तरफ।
अब हम बात करते हैं एस पी टू hybridisation की। एस पी टू hybridisation के अंदर क्या होता है, देखो एस पी टू का मतलब है कि आपका एक एस ऑर्बिटल और दो पी ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हैं hybridisation में। तो अब यहाँ पर अगर आप इसके अंदर एस कैरेक्टर और पी कैरेक्टर की बात करोगे तो वो कैसे डिवाइड होगा, देखो टोटल आपके तीन ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हैं, जिसमें से एस कितने हैं, वन। तो अगर आप एस कैरेक्टर को कैलकुलेट करोगे तो वो होगा one by three into hundred, that is equal to thirty three point three percent. और वहीं पर अगर आप पी ऑर्बिटल के कैरेक्टर को कंसिडर करोगे, यानी पी कैरेक्टर को कैलकुलेट करोगे, तो आपके पास होगा दो पी ऑर्बिटल्स हैं आपके पास यहाँ पर। टू पी ऑर्बिटल्स का मतलब है कि आप टू बाय थ्री इंटू हंड्रेड करोगे and that comes out to be two hundred by three, and two hundred by three is almost equal into sixty seven percent. तो आपका इसके अंदर एस और पी कैरेक्टर कितना है, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री को आप नियरली लिख सकते हो thirty three percent. So S character thirty three percent है और पी कैरेक्टर आपका इसमें सिक्सटी सेवन परसेंट है। अब हम इसके अंदर सबसे पहले एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं बी सी एल थ्री का। बी सी एल थ्री के अंदर हमारा बोरोन है सेंट्रल एटम। अब बोरोन सेंट्रल एटम है तो बोरोन का एटॉमिक नंबर क्या है, फाइव। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखी जाएगी, one S two, two S two, two P one. अब सबसे पहले इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करते हैं। बोरोन की ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट के अंदर मेरे पास वन एस ऑर्बिटल है, फिर मेरे पास टू एस है और एक टू पी ऑर्बिटल है।
वन एस के अंदर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन्स है और टू पी में एक इलेक्ट्रॉन है, जिसके अंदर टू पी में ये एक्स, वाई और जेड में डिवीजन है। अगर आपको एस पी टू hybridisation बनानी है, इसका मतलब है कि आपके पास दो पी ऑर्बिटल्स और एक एस ऑर्बिटल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आपके पास जो पी ऑर्बिटल है बाकी दो वो वेकेंट है, और यहाँ पर आपके पास जो एस ऑर्बिटल है उसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स है, यानी इसमें आपको एक इलेक्ट्रॉन को प्रमोट करना पड़ेगा हायर ऑर्बिटल में। तो इसका मतलब है आपको इसकी एक्साइटेड स्टेट के बारे में पता होना चाहिए। तो बोरोन की एक्साइटेड स्टेट को ड्रॉ करते हैं। ये इसका वन एस ऑर्बिटल, ये इसका टू एस ऑर्बिटल और ये हमारे पास टू पी ऑर्बिटल, जिसमें ये एक्स, वाई और जेड में डिवाइडेड है, P X, P Y and P Z. अब वन एस के अंदर हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस में हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि अब जो इसका एक इलेक्ट्रॉन है वो हमने एक्साइट कर दिया नेक्स्ट वैकेंट। हमारे पास नेक्स्ट वैकेंट कौन सा है, टू पी वाई ऑर्बिटल। तो यहाँ पर एक और इलेक्ट्रॉन इसमें और दूसरा इलेक्ट्रॉन इसमें। अब अगर मुझे इसके अंदर hybridisation शो करनी है तो वो hybridisation किस किस के बीच में होगी, इस एक एस ऑर्बिटल के और दो पी ऑर्बिटल्स के बीच में। तो आप जब इसका हाइब्रिड फॉर्म बनाओगे, यानी बोरोन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को आप ड्रॉ करोगे, और hybridisation यहाँ पे कौन सी है, S P two hybridisation. S P two hybridisation के लिए पहले वन एस, अब यहाँ पर आप एस पी टू में तीन ऑर्बिटल्स आपके बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपके तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन कर रहे हैं तो मेरे पास तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे। तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन गए और उसके बाद आपके पास एक टू पी रह गया, और ये कौन सा है आपके पास, जेड। यहाँ पर आपका एस और पी के कॉम्बिनेशन से बना है तो ये आपके पास आएगा एस पी टू hybridisation, यानी ये तीनों हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है। अब यहाँ पर तो दो इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, यहाँ पर आपके पास सब में एक एक इलेक्ट्रॉन आएगा और टू पी जेड तो आपका वेकेंट है, और ये वाला हमारे पास बोला जाएगा डीजनरेट ऑर्बिटल्स। डीजनरेट ऑर्बिटल्स क्यों? क्योंकि इन सब की एनर्जी कैसी है, सेम। हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की तो हमारी सेम एनर्जी होती है। अब एस पी टू hybridisation से हमारी ज्योमेट्री क्या आती है, ट्राइगोनल प्लेनर। तो चलो इन ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करते हैं कि हमारे पास इन ऑर्बिटल से किस तरीके की ज्योमेट्री ड्रॉ होकर आती है। ये हमने तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स ड्रॉ कर दिए बोरोन के।
और तीनों कैसे hybridisation में है? sp2 hybridisation में। अब sp2 है, इस वजह से इसको हमने इस ट्रायगोनल की ट्रायगन ट्रायंगल की फॉर्म में ड्रॉ करा है, क्योंकि हमारे पास ज्योमेट्री कैसी होती है? Trigonal planar. अब हमें इसका कॉम्बिनेशन किसके साथ देखना है? क्लोरीन के साथ, क्योंकि हम यह बात किसकी कर रहे हैं? BCl3 compound की। तो अब क्लोरीन की जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 17, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी one s two, two s two, two p six, three s two, three p five. और थ्री पी फाइव को जब आप ड्रॉ करोगे तो आपके पास पी में और पी में तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से डिवाइडेड है। अब ये जो एक इलेक्ट्रॉन है ये आपके sp2 hybridized orbitals के साथ ओवरलैप करेगा और आपका एक बॉन्डिंग फॉर्म होगी, यानी बोरोन और क्लोरीन के बीच में आपकी बॉन्डिंग फॉर्म होगी, और वो किसकी वजह से होगी? sp2 hybridized hybrid orbital और एटॉमिक ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन की ओवरलैपिंग से। तो आपके पास जो sp2 hybridized है उन सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब आ रहा है आपके पास क्लोरीन का पी ऑर्बिटल, क्योंकि यहाँ पी ऑर्बिटल है ये, तो पी ऑर्बिटल की शेप में ही इसकी कॉम्बिनेशन होगी दोनों की। तो पी ऑर्बिटल किस तरीके से एग्जिस्ट करता है, इसको अगर हम दूसरे कलर से रिप्रेजेंट करते हैं, ये है आपके पास क्लोरीन का पी ऑर्बिटल डम्बल शेप में, ऐसे ही यहाँ पर ड्रॉ होएगा और ऐसे ही यहाँ पर ड्रॉ होगा, और सारे क्लोरीन एटम्स एक एक इलेक्ट्रॉन को लेकर आएंगे, तो ये एक एक इलेक्ट्रॉन हमारा क्लोरीन एटम का होगा। ये आपका स्ट्रक्चर है BCl3 का। BCl3 का किस टाइप का स्ट्रक्चर है? Trigonal planar. तो यहाँ पर आपके पास बॉन्ड एंगल कितना मिलेगा? 120 डिग्री। हर जगह आपको यहाँ 120 डिग्री ही मिलेगा। ये तो हो गया हमारा एक एग्जाम्पल। अब हम दूसरा एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम कौन सा कंसिडर करेंगे? C2H4 का। अब इस केस में हमारे पास कार्बन होगा हमारा सेंट्रल एटम। अगर कार्बन सेंट्रल एटम है तो कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है 6, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one s two, two s two, two p two. तो सबसे पहले इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करते हैं। कार्बन की ग्राउंड स्टेट, ये मेरे पास वन एस ऑर्बिटल है, ये मेरे पास टू एस ऑर्बिटल है और ये मेरे पास टू पी के तीन ऑर्बिटल्स हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन किस तरीके से डिवाइडेड है? वन एस के अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस के अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और टू पी के अंदर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो इस तरीके से डिवाइडेड हैं एक्स वाई एंड जेड में। अब ये हमारे पास sp2 hybridized है। sp2 hybridized का क्या मतलब है? एक एस ऑर्बिटल और दो पी ऑर्बिटल्स। अब अगर मुझे एक एस ऑर्बिटल और दो पी ऑर्बिटल्स के कॉम्बिनेशन को शो करना है यहाँ पर, तो वो हम किस तरीके से शो करेंगे? देखो, अगर sp hybridization मुझे यहाँ दिखानी है तो इस एस ऑर्बिटल को मुझे एक्साइट करना पड़ेगा, क्योंकि एक्साइट करेंगे तभी तो ये इसके साथ कंबाइन करेगा। तो हम इसका एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेंगे हमारा नेक्स्ट वैकेंट ऑर्बिटल में, जो है मेरा टू पी जेड ऑर्बिटल। तो जब हम इसकी एक्साइटेड स्टेट ड्रॉ करेंगे
वन एस, टू एस और टू पी। ये हमारे पास X, Y and Z orbitals हैं। अब वन एस के अंदर तो हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस का हमने इलेक्ट्रॉन एक्साइट करा है तो इसके अंदर अभी फिलहाल सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, एक्साइट होके वो जेड में चला गया क्योंकि नेक्स्ट वैकेंट हमारे पास जेड था और एक्स और वाई में ऑलरेडी एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। अगर एक एस और दो पी के कॉम्बिनेशन से एस पी टू hybridisation बन रही है, यानी यहाँ पर मेरे पास जो हाइब्रिड ऑर्बिटल होगा वो इसके कॉम्बिनेशन से बनेगा, करेक्ट। तो इसकी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करते हैं, यानी अब हम ड्रॉ करेंगे कार्बन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को, और यहाँ पर hybridisation कौन सी होगी, एस पी टू। सबसे पहले वन एस, फिर हम ड्रॉ करेंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, जो मेरे तीन ऑर्बिटल्स बनेंगे क्योंकि तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन करें तो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे, और उसके बाद मेरे पास एक बच जाता है टू पी। अब ये जो मेरे तीन कंबाइन करे हैं ये तीनों क्या हैं, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड। दो इलेक्ट्रॉन्स तो वन एस के अंदर है ही, एक एक इलेक्ट्रॉन इन सब में है क्योंकि जब मैंने कंबाइन किया तो तीनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन था ना, और एक इलेक्ट्रॉन आपका टू पी के पास है, यानी ये तो हो गया आपका अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल, यानी ये हो गया अनहाइब्रिड ऑर्बिटल, और ये हो गया आपके हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब हमने पीछे जब एस पी hybridisation पढ़ी थी तो उसके अंदर हमने देखा था कि जो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स होते हैं वो पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन करते हैं और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन करेंगे। तो यहाँ पर भी सेम होगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल से आपकी सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी और अनहाइब्रिड ऑर्बिटल से आपके पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन होगी। एस पी टू hybridisation का मतलब ज्योमेट्री कैसी होगी, ट्राइगोनल प्लेनर। तो सबसे पहले इसके अंदर हम एक कार्बन के सारे ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करके देखते हैं कि वो ऑर्बिटल्स किस तरीके से बनेंगे। देखो मेरे पास ये एक कार्बन है, इसके मुझे ऑर्बिटल्स ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले तो वो एस पी टू hybridisation में तो ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री होगी। ये मेरे पास है एक ऑर्बिटल, एक हाइब्रिड ऑर्बिटल, फिर ऐसे ही दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा, ये आपका दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल और ये आपका तीसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल। ऐसे ही आपका दूसरा कार्बन भी होगा। और इसके अंदर हमने देखा था कि एक हमारा टू पी जेड जो वेकेंट रहे, जो हमारे पास एक्साइट होने पे आया था, वो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल था, तो एक आपके पास टू पी जेड ऑर्बिटल आएगा, उसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर देते हैं। वो अनहाइब्रिड है तो वो प्रॉपर पी ऑर्बिटल की शेप में होगा। अब इन सबके अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन था, सारे एस पी टू hybridized orbitals में एक इलेक्ट्रॉन और एक टू पी जेड में, यानी ये तो आपका पी जेड हो गया और ये आपके सारे S P two hybridized orbitals हो गए।
ऐसे ही आपका जो सेकेंड कार्बन है वो भी इसी तरीके से हमारे एटॉमिक ऑर्बिटल्स उसके अंदर जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं वो फॉर्म होंगे। ये first hybrid orbital trigonal planar geometry में अरेंज करना है ये ऑर्बिटल्स तो हमें, क्योंकि एस पी टू hybridisation है। फिर ये सेकेंड ऑर्बिटल और ये थर्ड हाइब्रिड ऑर्बिटल, और इसका जो हमारे पास एक अनहाइब्रिड ऑर्बिटल रह गया था वो हम इस तरीके से शो कर देंगे। यानी कि ये तो हो गया हमारा पी जेड ऑर्बिटल, ये हमारे तीनों कौन से हुए S P two hybridise orbitals, और इन सब के अंदर हमारे पास एक एक इलेक्ट्रॉन था। अब हमें पता है कि जो हमारा अनहाइब्रिड ऑर्बिटल है वो तो फॉर्म करेगा हमारा पाई बॉन्ड, और जो हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं ये फॉर्म करेंगे हमारे सिग्मा बॉन्ड। और इनके साथ हमें कंबाइन किसे करना है, हाइड्रोजन को, क्योंकि हमारे पास जो मॉलिक्यूल बनेगा वो है सी टू एच फोर, यानी आपको चार हाइड्रोजन एटम्स इसके साथ कंबाइन करने हैं। तो यहाँ तो सबसे पहले सी सी के बीच में एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, और ये जो बाकी चार हमारे S P two hybridised orbitals बच गए ये हाइड्रोजन के एटॉमिक ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करके एक सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन करेंगे। अब हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, वन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, वन एस वन। तो ये एस ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करेंगे, तो इसके आप कंबाइंड फॉर्म को बनाते हैं कि कैसे बनेगा वो। सबसे पहले एक कार्बन एटम, अब मैं इसके अंदर उसको सर्कल से रिप्रेजेंट नहीं कर रही, सीधा इसके अंदर इसका हाइब्रिड ऑर्बिटल ड्रॉ कर रही हूँ। ये हमारे पास एक कार्बन एटम के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स ड्रॉ हो गए, और साथ में हमारे पास एक है हमारे पास पी जेड अनहाइब्रिड ऑर्बिटल, वो भी ड्रॉ कर देते हैं। ये अनहाइब्रिड ऑर्बिटल ड्रॉ होगा। अब ऐसे ही मेरे पास सेकंड कार्बन ड्रॉ करेंगे, और उस सेकंड कार्बन का जो एक हाइब्रिड ऑर्बिटल है वो इस हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ क्या करेगा, ओवरलैप करेगा और सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन करेगा। तो एक हाइब्रिड ऑर्बिटल तो हम ऐसे ड्रॉ कर देते हैं। बाकी दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स वही ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री में, ये तो आपके तीनों हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हो गए, और एक अनहाइब्रिड ऑर्बिटल ऑफ कार्बन जो कि हमारा टू पी जेड ऑर्बिटल है। तो इन सब के अंदर हमारे पास एक एक इलेक्ट्रॉन था, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन ड्रॉ कर देंगे।
इसका एक इलेक्ट्रॉन इसमें आ गया और इसका एक इलेक्ट्रॉन इसमें, यानी इन दोनों ने तो कंबाइन करके हमारा सिग्मा बॉन्ड बना लिया, करेक्ट। अब इनके साथ साथ हमारे पास आने हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल, और एस किस शेप में होता है? स्फेरिकल शेप में, तो बस स्फेरिकल इसको कंबाइन करेंगे। ये आगे हमारे चार हाइड्रोजन एटम्स अपने एटॉमिक ऑर्बिटल्स को लेके सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन करने के लिए कार्बन के साथ। और ये सब क्या क्या लेकर आए? एक एक इलेक्ट्रॉन लेकर आए हैं ना, तो ये हमारे पास हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स आ गए। अब बच गया मेरे पास अनहाइब्रिड ऑर्बिटल। दोनों अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स मेरे बॉन्ड फॉर्म करेंगे, that is pi bond. Pi bond को आप इस तरीके से दिखाते हो, ऊपर नीचे ड्रॉ करते हो। ये एक बारी में ये सिंगल बॉन्ड होता है पाई, मतलब इसको आप एक वन पाई बॉन्ड कंसिडर करते हो। ऐसे नहीं है कि आपने अगर इसको ऊपर नीचे ड्रॉ करा तो आप इसको दो पाई बॉन्ड्स में कंसिडर करोगे, नहीं। तो अब आपके पास अगर आप इसको बॉन्ड्स की फॉर्म में ड्रॉ करोगे तो कैसे ड्रॉ करोगे? दो कार्बन एटम्स हैं जिनके बीच में दो बॉन्ड्स हैं, एक सिग्मा बॉन्ड एक पाई बॉन्ड, और आपके दो हाइड्रोजन एटम्स हर एक कार्बन एटम के ऊपर अटैच्ड हैं। ये बन गया हमारा C two H four molecule का स्ट्रक्चर, और यही स्ट्रक्चर हमने ल्यूइस स्ट्रक्चर में देखा था। तो बस हमने उस ल्यूइस स्ट्रक्चर को ऑर्बिटल फॉर्म में ड्रॉ कर दिया है, और ये हमारे पास इसके अंदर पी जेड ऑर्बिटल है, और ये बाकी सारे हमारे यहाँ पे एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, ये भी एस पी टू, ये भी एस पी टू, ये भी एस पी टू, ये फिर पी जेड अनहाइब्रिडाइज्ड और ये हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन कर रहे हैं और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन कर रहे हैं। यहाँ पर आपके सारे सिग्मा बॉन्ड्स फॉर्म हो रहे हैं और यहाँ आपके पास पाई बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, which is due to the unhybrid orbitals. याद रखना है आपको, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपके पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन करते हैं। अब बात करते हैं एस पी थ्री hybridisation की। एस पी थ्री hybridisation के अंदर आपका एक एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल्स रिक्वायर्ड होते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाने के लिए। यानी यहाँ पर आपके पास एक एस और तीन पी के कॉम्बिनेशन से S P three hybrid orbital बनता है। तो अब इसके अंदर एस कैरेक्टर कितना होगा और पी कैरेक्टर कितना होगा? टोटल आपके पास यहाँ पर कितने ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व है? फोर ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व है, जिसमें से आपके पास एस सिर्फ एक ऑर्बिटल है। तो अगर आप एस कैरेक्टर कैलकुलेट करोगे, यानी कि एस ऑर्बिटल का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है एस पी थ्री के अंदर, वो होगा one by four into hundred, that is twenty five percent. और जो हमारा पी कैरेक्टर होगा वो होगा three by four into hundred, that is seventy five percent. तो इसका मतलब है कि आपके पास यहाँ एस कैरेक्टर मिलेगा ट्वेंटी फाइव परसेंट और पी कैरेक्टर आपको मिलेगा सेवेंटी फाइव परसेंट। अब इसको एक एग्जाम्पल से स्टडी करते हैं फिर से। हमारे पास जैसे हम अब तक एस पी और एस पी टू hybridisation को एग्जाम्पल से पढ़ते आ रहे हैं, तो अब एस पी थ्री hybridisation को भी हम एग्जाम्पल से स्टडी करेंगे। एग्जाम्पल ले लेते हैं हम सी एच फोर का। सी एच फोर हमारा S P three hybridized molecule है, जिसमें हमारा कार्बन क्या है? Central atom. Carbon central atom है तो इसका एटॉमिक नंबर कितना है? सिक्स। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है? One S two, two S two, two P two. सबसे पहले इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ कर लेते हैं।
कार्बन की ग्राउंड स्टेट। जब हम इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करेंगे तो मेरे पास ये वन एस ऑर्बिटल है, फिर आता है मेरे पास टू एस ऑर्बिटल और फिर मेरे पास आता है टू पी ऑर्बिटल। और टू पी के अंदर कितने ऑर्बिटल्स होते हैं? थ्री। तो ये टू पी सबशेल के अंदर मेरे पास आते हैं X, Y and Z orbitals. जब मैं इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स फिल करूंगी तो मेरे पास वन एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और टू पी के अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन एक्स में है, दूसरा इलेक्ट्रॉन वाई में है। अब जब मैं इसको एक्साइटेड स्टेट में देखूं, क्योंकि अभी मेरे पास एस पी थ्री है, एस पी थ्री का मतलब है एक एस और तीन पी ऑर्बिटल्स। तो अगर मेरे को यहाँ दिख रहा है, यहाँ तो एक एस और दो पी ऑर्बिटल्स दिख रहे हैं। थर्ड पी ऑर्बिटल के लिए इसमें भी इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो यहाँ का एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेगा नेक्स्ट वैकेंट ऑर्बिटल में। आपके पास नेक्स्ट वैकेंट ऑर्बिटल कौन सा है? टू पी जेड। तो जब मैं इस कार्बन की एक्साइटेड स्टेट ड्रॉ करूंगी तो वो मेरे पास क्या आएगी? ये है मेरे पास वन एस ऑर्बिटल, फिर टू एस ऑर्बिटल और फिर टू पी ऑर्बिटल। टू पी के अंदर X, Y and Z. One S के अंदर तो हमारे पास वही दो इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे। टू एस में से मैंने एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट करा है, एक इलेक्ट्रॉन इसी में रहेगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन मेरा जेड में चला गया, क्योंकि यहाँ जो नेक्स्ट वैकेंट है वो टू पी जेड है और एक्स और वाई के इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास पहले से ही थे। अब आपको एस पी थ्री hybridisation बनानी है, दैट मीन्स आपको तीन पी और एक एस चाहिए। तो अब आपके यहाँ पर ये सारे के सारे जो ऑर्बिटल्स हैं ये hybridisation फॉर्म करेंगे, यानी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाएंगे। तो अगर अब मैं कार्बन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करूं और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स में कौन से हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं ये एस पी थ्री hybridized orbitals. तो अब मैं कार्बन के अगर एस पी थ्री हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करूंगी तो मेरे पास पहले तो वन एस तो ऐसा कैसा आएगा, फिर मेरे पास चार एटॉमिक ऑर्बिटल, चार एटॉमिक ऑर्बिटल्स के कॉम्बिनेशन से चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे, क्योंकि चार एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन कर रहे हैं ना, तो मेरे पास उतने ही हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे, यानी ये चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं और चारों के चारों एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड हैं। अब दो इलेक्ट्रॉन तो हमारे वन एस के अंदर हैं और एक एक इलेक्ट्रॉन इन सब में है, क्योंकि हमने जब इन्हें कंबाइन किया तो सब में एक एक इलेक्ट्रॉन था ना, तो ये हो गए हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब अगर एस पी थ्री hybridisation है, इसका मतलब इसकी ज्योमेट्री कैसी होगी? टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी। तो अब हम इन एस पी थ्री ऑर्बिटल्स को, जो हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आए हैं, इन्हें टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में अरेंज करते हैं कि किस तरीके से ये अरेंज होंगे। तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री हमारी कैसी होती है? ये हमारा एक स्केलेटन फॉर्म होता है टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री का, तो हम बस ऑर्बिटल्स को भी इसी तरीके से अरेंज करेंगे। हाइब्रिड ऑर्बिटल को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, तो बस हमें चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स टेट्राहेड्रल फॉर्म में अरेंज करने हैं।
ये अरेंजमेंट हो गई हमारी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की। ये सारे के सारे ऑर्बिटल्स आपके sp3 hybridized हैं और इन सब के अंदर ही एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो ये तो हो गए आपके कार्बन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब आपको इसके अंदर इसके साथ में किसको कंबाइन करना है? हाइड्रोजन को कंबाइन करना है, क्योंकि आपको क्या मॉलिक्यूल बनाना है? CH4। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 1। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? वन एस वन, यानी ये एस ऑर्बिटल के साथ कॉम्बिनेशन शो करेगा। और एस ऑर्बिटल की शेप कैसी होती है? स्फेरिकल। तो बस इन स्फेरिकल को मुझे इस हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करके सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन करनी है। तो चलो देखते हैं वो कैसे फॉर्म होगा। ये मेरे पास एक ऑर्बिटल बन गया, ये कार्बन का दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल, ये थर्ड हाइब्रिड ऑर्बिटल और ये फोर्थ हाइब्रिड ऑर्बिटल जो टेट्राहेड्रल फॉर्म में अरेंज्ड है। और इसके साथ हमारे पास है हाइड्रोजन के स्फेरिकल, यानी चार हाइड्रोजन हमारे पास स्फेरिकल फॉर्म में आएंगे क्योंकि वो एस ऑर्बिटल लेके आ रहे हैं। अब एक एक इलेक्ट्रॉन तो मेरे पास सबके हाइड्रोजन के हैं, क्योंकि हाइड्रोजन भी तो अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है, और एक एक इलेक्ट्रॉन हमने देखा था कि sp3 hybridized orbitals में भी है। तो यहाँ से आपके पास CH4 मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन हुई है। इस तरीके से आपका CH4 मॉलिक्यूल फॉर्म हुआ है, जिसकी ज्योमेट्री क्या है? टेट्राहेड्रल। अब हमारे पास टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में तो और भी मॉलिक्यूल्स हैं, जैसे अमोनिया और वाटर मॉलिक्यूल्स। इनकी ज्योमेट्री भी हमारी टेट्राहेड्रल होती है। बट यहाँ डिफरेंस किस में आता है CH4 से? डिफरेंस इसमें आता है कि आपके पास अमोनिया के अंदर एक लोन पेयर होता है। हम जब इसके अंदर इसके वेस्पर स्ट्रक्चर्स को स्टडी कर रहे थे, हमने देखा था ना वेस्पर थ्योरी के अंदर, और वाटर के अंदर आपके पास दो लोन पेयर्स होते हैं। तो आप लोन पेयर में इसको कैसे ड्रॉ करोगे, आप लोन पेयर में इसमें कैसे शो करोगे hybridisation? जब हमने hybridisation कंडीशन को स्टडी करा था तो हम थर्ड और फोर्थ पॉइंट देख रहे थे ना, और उसमें मैंने बताया था कि ये दोनों पॉइंट्स आपके लोन पेयर के टाइम पे काम आएंगे। तो चलो देखते हैं अब यहाँ पर हम उसको कैसे यूज करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अमोनिया के मॉलिक्यूल से। अमोनिया का जब हम वेस्पर स्ट्रक्चर से, वेस्पर थ्योरी से स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहे थे तो हमारे पास ये स्ट्रक्चर आया था, और ल्यूइस से भी हमारे पास यही स्ट्रक्चर बना था। तो इसके अंदर मेरे पास नाइट्रोजन जो है वो सेंट्रल एटम है। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है? 7। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? One S two, two S two, two P three. अब इसके अंदर अगर हम इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करते हैं तो वो क्या होगा मेरे पास? नाइट्रोजन की ग्राउंड स्टेट को हमें ड्रॉ करना है।
ये वन एस ऑर्बिटल, ये टू एस ऑर्बिटल और अब है हमारे पास टू पी ऑर्बिटल। और इस टू पी के अंदर हमारे पास है X, Y and Z form में। इन सब में इलेक्ट्रॉन्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7। मुझे पता है कि मेरा जो अमोनिया है ये S P three hybridized molecule है। एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड का मतलब है कि एक एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल्स आपके रिक्वायर्ड हैं। अगर तीन पी ऑर्बिटल्स और एक एस ऑर्बिटल की रिक्वायरमेंट है, इसका मतलब इन ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, और मेरे तो तीनों पी ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं और एक एस ऑर्बिटल जो मैं ले रही हूँ उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अब अगर मैं एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट भी करती हूँ तो वो एक्साइट होकर तो दूसरे ही शेल में चले जाएंगे, क्योंकि इसके बाद तो हमारे थर्ड शेल की वैल्यू आती है। फिर तो वो हमारे पास एक्साइटेड स्टेट में वैलेंस शेल हमारा कौन सा कंसिडर होने लग जाएगा, थर्ड शेल। जो बात तो गलत हो जाएगी क्योंकि हमारे पास नाइट्रोजन के वैलेंस शेल में हमें टू एस और टू पी को कंसिडर करना है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसकी एक्साइटेड स्टेट को ड्रॉ नहीं करेंगे, यानी हम इसकी एक्साइटेड स्टेट कंसिडर नहीं करेंगे, इन्हीं से हम इसकी hybridisation बनाएंगे। यानी अब इसके अंदर टू एस तो फुल्ली फिल्ड यूज होगा और टू पी आपके इसी तरीके से यूज करेंगे। तो हमारी दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी। थर्ड कंडीशन में क्या बोला था, हमेशा इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, और फोर्थ में क्या था कि फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स भी यूज करे जा सकते हैं। अब मेरे पास ये एस ऑर्बिटल कैसा है, फुल्ली फिल्ड, और उसके बाद भी मैं इसे hybridisation में यूज कर रही हूँ। कैसे यूज करेंगे देखो, जब आप इसके अंदर नाइट्रोजन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन करोगे, और ये हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कैसे हैं, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड, तो इसके अंदर सबसे पहले वन एस ऑर्बिटल, अब उसके बाद आपके ये है मेरे पास चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। चार क्यों, क्योंकि एक एस और तीन पी के कॉम्बिनेशन से चार ऑर्बिटल्स कंबाइन कर रहे हैं ना, तो चार ही हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे। और ये जो चारों हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं ये हैं आपके एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड। तो दो इलेक्ट्रॉन्स तो आपके वन एस के अंदर हैं। अब इसको अगर आप फिल करोगे तो पहले ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो आपके ये टू एस के अंदर है, फिर आपके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब जब आप हाइड्रोजन के साथ इसको कंबाइन करोगे तो हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है और नाइट्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, मिलके सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे, यानी हाइड्रोजन आपके इन तीन एस पी थ्री हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के साथ कंबाइन करेगा और जो ये वाला हाइब्रिड ऑर्बिटल आपका बच गया ये लोन पेयर की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। अब अगर ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है दैट मीन्स ये टेट्राहेड्रल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। तो इसका टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री मुझे बनानी होगी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को यूज करके। तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री कैसे बनेगी, सबसे पहले ये एक हाइब्रिड ऑर्बिटल, फिर ये दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल, फिर एक ये हाइब्रिड ऑर्बिटल और हमारा ये वाला हाइब्रिड ऑर्बिटल। ये हो गई हमारी इसकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, जिसके अंदर हमारे एक हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, बाकी सबके अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है।
ये हो गए हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। अब हाइड्रोजन जो है उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 1, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s1, यानी यहाँ पर मेरे पास जो एस ऑर्बिटल है स्फेरिकल शेप में वो कंबाइन करेगा हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के साथ। तो यहाँ पर मेरे पास आएगा हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल। तीन हाइड्रोजन कंबाइन करेंगे क्योंकि इस शेल के अंदर तो ऑलरेडी, इस ऑर्बिटल के अंदर ऑलरेडी फुल्ली फिल्ड है, ये स्पेस नहीं है और इलेक्ट्रॉन्स आने की, तो इन तीन के साथ इसका कॉम्बिनेशन आएगा। अब हाइड्रोजन भी अपना एक एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा और यहाँ पर मेरे पास अमोनिया की फॉर्मेशन हो जाएगी। अमोनिया मॉलिक्यूल आपका इस तरीके से फॉर्म होता है। जब आप इसके बॉन्डेड फॉर्म को दिखाओगे तो आप इसको ऐसे दिखा सकते हो, ये मेरे पास ये लोन पेयर आपने ऐसे दिखा दिए, ये लोन पेयर हम बबल में इस वजह से बनाते हैं क्योंकि ये जैसे ये है तो इसकी इस कन्वेंशन से हम इसको बबल में बना देते हैं। वैसे आप इसको ऐसे बॉन्ड पर भी शो कर सकते हो। और आपके ये तीन हो गए हाइड्रोजन एटम्स अमोनिया के साथ बॉन्डेड फॉर्म में। तो अमोनिया का जो मैंने स्ट्रक्चर हमने ल्यूइस स्ट्रक्चर में देखा था, फिर हमने वेस्पर थ्योरी के अंदर भी इसको ऐसे ही ड्रॉ करा था, अब हमने उसको हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्म में भी ऐसे ही ड्रॉ करा है। मतलब मेरा ओवरऑल तो यही स्ट्रक्चर निकल के आ रहा है, बस मैं उसकी रिप्रेजेंटेशन को चेंज करती जा रही हूँ। नेक्स्ट आता है अब हमारे पास वाटर मॉलिक्यूल। वाटर मॉलिक्यूल भी हमारा sp3 hybridized होता है और इसका जब हम ल्यूइस स्ट्रक्चर देखते हैं तो वो ल्यूइस स्ट्रक्चर कैसे होता है, ये इसका ल्यूइस स्ट्रक्चर होता है। दैट मीन्स ऑक्सीजन क्या है हमारे पास, सेंट्रल एटम। अगर ऑक्सीजन सेंट्रल एटम है तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, one S two, two S two, two P four. तो जब हम इसके ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करेंगे ग्राउंड स्टेट में, ऑक्सीजन इन ग्राउंड स्टेट, तो सबसे पहले इसका वन एस ऑर्बिटल, फिर इसका टू एस ऑर्बिटल और फिर इसका टू पी, जो हमारे पास तीन ऑर्बिटल्स हैं इसके। टू पी में X, Y and Z. One S के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और टू पी में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं जो इस तरीके से फिल्ड है। अब ये हमारे पास है sp3 hybridized. sp3 hybridized का मतलब है एक एस और तीन पी ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन। तो इसका मतलब है आपके पास यहाँ पर एक एस और तीन पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए और यहाँ पर हमारे पास है एस में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ आपके पास तीनों पी में मिलाकर चार इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इलेक्ट्रॉन्स तो हैं और हमें यहाँ दिख रहा है कि यहाँ पर मेरे पास कितने लोन पेयर्स हैं, दो लोन पेयर हैं। दो लोन पेयर का मतलब क्या है कि मेरे पास दो फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स होने चाहिए, करेक्ट। हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर दो फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स होने चाहिए और दो फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल्स हैं, तो इसमें भी मुझे इसकी एक्साइटेड स्टेट को ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आपके ये टू पी और टू एस कंबाइन करके बनाएंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स। और कौन से हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेंगे, sp3 hybridized orbitals, क्योंकि एक एस और तीन पी कंबाइन कर रहे हैं ना। और sp3 hybrid orbitals कितने बनेंगे, चार, क्योंकि चार एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपके कंबाइन कर रहे हैं। तो जब हम ऑक्सीजन को हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्म में शो करेंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कौन से? sp3 hybrid orbitals. तो इसके अंदर एक तो हमारे पास होगा वन एस और चार होंगे हमारे पास sp3 hybrid orbitals. और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल करेंगे? वन एस के अंदर तो दो, यहाँ पे फर्स्ट टू ऑर्बिटल्स के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, और फिर एक एक इलेक्ट्रॉन। अब जो मेरे पास दो हाइड्रोजन एटम आ रहे हैं, उनके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है अपने एस सबशेल के अंदर, तो वो इसके साथ कंबाइन करेंगे इन दो sp3 hybrid orbitals के साथ, और ये जो दो sp3 hybrid orbitals हैं ये लोन पेयर की फॉर्म में रहेंगे। अब अगर sp3 hybrid orbital है, इसका मतलब टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, तो यहाँ मुझे ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं हमारे चारों, इनको टेट्राहेड्रल फॉर्म में शो करना होगा। तो सबसे पहले हम बनाएंगे इनकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री। ये है मेरे पास ऑक्सीजन एटम के टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में हाइब्रिड ऑर्बिटल्स अरेंज्ड। अब इन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर मैं इलेक्ट्रॉन्स की अरेंजमेंट दिखाऊंगी। दो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर तो दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और बाकी में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब मुझे इनको कंबाइन करना है हाइड्रोजन के साथ। हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है one s one, that means S spherical subshell के साथ कंबाइन करना है। तो एस ऑर्बिटल जो आपका स्फेरिकल शेप में है वो आ जाएगा यहाँ पर। इनके साथ तो कंबाइन करेगा नहीं क्योंकि यहाँ तो स्पेस ही नहीं है और इलेक्ट्रॉन आने की, और वो अपने साथ एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और वो दोनों फिल्ड है यहाँ पर। तो ये मेरे पास एच टू ओ का स्ट्रक्चर आ जाएगा। अब इस एच टू ओ के स्ट्रक्चर को जब आप इसको बॉन्डेड फॉर्म में दिखाओगे, बॉन्ड्स की फॉर्म में, तो बीच में ऑक्सीजन है, यहाँ पर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, और एक ये आपके पास हाइड्रोजन एटम है और एक ये हाइड्रोजन एटम है जो कि टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री शो कर रहा है। ये भी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री शो कर रहा है। तो ये हो गया आपका वाटर मॉलिक्यूल जो कि है sp3 hybridized. अब इसका एक एग्जाम्पल और देखते हैं sp3 hybridisation का। sp3 hybrid orbitals का जो आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है सी टू एच सिक्स। यहाँ पर भी आपके पास sp3 hybridisation आती है। अब यहाँ पर मेरे पास सेंट्रल कार-, सेंट्रल एटम क्या होगा? कार्बन। तो हम कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे, one s two, two s two, two p two. तो सबसे पहले इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करते हैं। कार्बन इन ग्राउंड स्टेट किस तरीके से एग्जिस्ट करता है? ये मेरे पास इसका वन एस ऑर्बिटल, ये टू एस और ये टू पी ऑर्बिटल्स हैं इसके, जिसमें ये एक्स, वाई और जेड फॉर्म में है। अब इसके इलेक्ट्रॉन्स को अरेंज करेंगे। वन एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, फिर टू एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब अगर मैं sp3 hybridisation draw कर रही हूँ तो इसका मतलब है एक एस और तीन पी ऑर्बिटल्स आपके कंबाइन करेंगे।
तीन पी ऑर्बिटल्स कंबाइन करने के लिए सब में इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए और इस ऑर्बिटल के अंदर तो इलेक्ट्रॉन ही नहीं है। दैट मीन्स मुझे इसका एक इलेक्ट्रॉन प्रमोट करना पड़ेगा नेक्स्ट ऑर्बिटल के अंदर। और नेक्स्ट वेकेंट ऑर्बिटल कौन सा है आपका? टू पी जेड। तो हम इसकी एक्साइटेड स्टेट को ड्रॉ करेंगे। तो कार्बन अपनी एक्साइटेड स्टेट में किस फॉर्म में होगा? ये इसके वन एस ऑर्बिटल, फिर हमारे पास टू एस और फिर आता है हमारे पास टू पी, और टू पी में ये X, Y and Z. One S के अंदर तो हमारे वही दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू एस के अंदर एक इलेक्ट्रॉन, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर जेड में चला गया और दो इलेक्ट्रॉन्स एक्स और वाई में थे ही। अब अगर एस पी थ्री और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाने हैं तो ये आपके एस और तीन पी ऑर्बिटल्स कंबाइन करके हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन करेंगे। तो अगर अब हम कार्बन के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स को देखेंगे और हाइब्रिड ऑर्बिटल्स किस फॉर्म में है मेरे? S P three hybrid orbitals. तो मेरे पास यहाँ पर बनेगा सबसे पहले वन एस और चार S P three hybrid orbitals बनेंगे, क्योंकि चार एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपके कंबाइन हुए। तो ये चारों के चारों जो ऑर्बिटल्स हैं आपके S P three hybrid orbitals हैं। अब वन एस के अंदर तो आपके पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और बाकी जितने भी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं उन सब के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन का ही तो कंबाइन करा है आपने एटॉमिक ऑर्बिटल को। अब अगर S P three hybrid orbitals हैं तो इसका मतलब है इसकी ज्योमेट्री कैसी होगी? Tetrahedral ज्योमेट्री। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में मुझे अब एक कार्बन को सबसे पहले अरेंज करते हैं। तो मेरे पास ये है एक कार्बन। अगर मुझे इसको टेट्राहेड्रल फॉर्म में अरेंज करना है तो वो किस तरीके से होगा? ये इसका एक ऑर्बिटल है, ये इसका सेकेंड ऑर्बिटल है, ये इसका थर्ड ऑर्बिटल है और ये इसका फोर्थ ऑर्बिटल है, करेक्ट। अब ऐसे ही मुझे सेकेंड कार्बन भी देखना पड़ेगा और इन सारे ऑर्बिटल्स के अंदर क्या है, एक एक इलेक्ट्रॉन है। ये सारे आपके एस पी थ्री ऑर्बिटल्स हैं, S P three hybridized orbitals. अब दूसरा मेरे को कार्बन देखना होगा, सेकेंड कार्बन भी मेरे पास कैसे होगा, बिल्कुल इसी तरीके से टेट्राहेड्रल फॉर्म में अरेंज्ड होगा। ये भी हमारे सारे S P three hybrid orbitals हैं जिनमें सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब सी टू एच सिक्स के अंदर हमारे पास हाइड्रोजन एटम है जिसके साथ हमें इसका कॉम्बिनेशन शो करना है। तो हाइड्रोजन एटम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वन एस वन, यानी कि मेरे पास यहाँ जो एस ऑर्बिटल है स्फेरिकल शेप में वो कंबाइन करेगा।
मुझे सिक्स हाइड्रोजन एटम्स की कॉम्बिनेशन इसमें दिखानी है। तो सबसे पहले तो मुझे अगर पूरा मॉलिक्यूल बनाना है तो दोनों कार्बन एटम्स को भी तो कंबाइन करना पड़ेगा। तो एक कॉम्बिनेशन तो मुझे यहाँ से दिखेगा कि इसका एक हाइब्रिड ऑर्बिटल और इसका एक हाइब्रिड ऑर्बिटल कंबाइन करके बनाएंगे आपके टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में एक सिग्मा बॉन्ड। और जो बाकी आपके एक कार्बन के पास तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बच जाते हैं वो तीन हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेगा, ऐसे ही दूसरा हमारे पास तीन हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेगा और हमारे पास C two H six molecule की फॉर्मेशन होगी। तो चलो अब वो देखते हैं कि वो किस तरीके से फॉर्मेशन होगी हमारी। ये मेरा एक हाइब्रिड ऑर्बिटल है, ये दूसरा हाइब्रिड ऑर्बिटल है, ये थर्ड हाइब्रिड ऑर्बिटल है और ये है मेरे पास फोर्थ हाइब्रिड ऑर्बिटल कार्बन का। ऐसे ही मेरा इस वाले कार्बन का भी एक तो इसके साथ कंबाइन करेगा हाइब्रिड ऑर्बिटल, बाकी जो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स है वो और ड्रॉ करने हैं, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में ड्रॉ करने हैं ना। ये तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल्स ड्रॉ हो गए। अब इसके अंदर मेरे पास यहाँ पर तो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एक इसका और एक इसका, और बाकी सारे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है। वो कंबाइन करेंगे हाइड्रोजन के साथ, यानी यहाँ पर मेरे पास हाइड्रोजन का जो एस ऑर्बिटल है वो आके कंबाइन करेगा। यहाँ मेरे पास एस ऑर्बिटल आके कंबाइन करके और वो भी अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा, ताकि यहाँ पर इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट हो जाएं और आपका सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाए। तो ये आपके पास एक आया C two H six molecule कि वो ऑर्बिटल फॉर्म में किस तरीके से अरेंजमेंट होती है उसकी। अगर मैं इसे ही बॉन्ड फॉर्म में दिखाऊं तो मेरे पास एक कार्बन, एक कार्बन, बीच में एक सिग्मा बॉन्ड है, फिर एक कार्बन के साथ आपके तीन हाइड्रोजन्स अटैच्ड हैं। इसी तरीके से आपके इस कार्बन के साथ भी तीन हाइड्रोजन्स अटैच्ड हैं। तो ये है आपका C two H six molecule S P three hybridized. अब ये तो हमने देख लिया कि जो हमारा एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से hybridisation में एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री hybridisation आ रही है। और ये हमने क्या देखा था कि वी ए सी पी नंबर हमने टू, थ्री और फोर की hybridisation देख ली थी, बट वी ए सी पी तो फर्दर भी है, हमारे पास V A C P number five भी है, V A C P number six भी है। उसके अंदर हमारे पास क्या होगा, क्योंकि एस और पी ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से तो मैक्सिमम हमारे पास चार ही हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन सकते थे, यानी हमने V A C P number four तक तो कवर कर लिया। अगर मुझे फर्दर आगे मूव करना है तो और कोई मुझे हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाने के लिए एक और एटॉमिक ऑर्बिटल लेके आना पड़ेगा। तो एस और पी के बाद हम बात करेंगे डी ऑर्बिटल की, यानी अब हम बात करेंगे कि डी ऑर्बिटल किस तरीके से हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्मेशन में हेल्प करता है।
अब हमें देखने हैं डी ऑर्बिटल की इन्वॉल्वमेंट hybridisation में। हमने एस और पी ऑर्बिटल की तो इन्वॉल्वमेंट देख ली थी। अगर डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व होगा hybridisation में तो वो एस और पी के साथ ही इन्वॉल्व होगा, यानी एस और पी तो अभी भी रहेंगे आपके hybridisation में। एक जो एड ऑन हुआ है आपके hybridisation में वो हुआ है डी ऑर्बिटल का एड ऑन। अब डी हमें कहाँ देखने को मिलता है? या तो मुझे थर्ड सब शेल में देखने को मिलता है, थ्री डी सब शेल दिखता है, या फिर मुझे फोर्थ शेल के अंदर फोर डी सब शेल दिखता है। यानी थ्री डी और फोर डी की इन्वॉल्वमेंट मुझे अब यहाँ देखनी है। थ्री डी और फोर डी की इन्वॉल्वमेंट के अंदर अगर मैं एस और पी को चेक करूँ तो मेरे पास थ्री एस और थ्री पी ऑर्बिटल सब शेल्स भी होते हैं और ऐसे ही फोर एस और फोर पी सब शेल्स भी होते हैं। जब हम इसके अंदर चेक करते हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ पर इनकी सबकी एनर्जी सिमिलर होगी और इनकी सबकी एनर्जी सिमिलर होगी। बट जब हम इसकी एक्सपेरिमेंटली एनर्जी को चेक करते हैं ना तो three D energy, three D orbital subshell की एनर्जी आपको थ्री एस और थ्री पी के तो इक्विवेलेंट ही मिलती है, मतलब इसके सिमिलर भी मिलती है आपको एनर्जी। लेकिन जब हम थ्री डी की एनर्जी फोर एस और फोर पी के साथ कंपेयर करते हैं तो इनकी एनर्जी भी आपको थ्री डी के कंपेयर में कंपेरेबल मिलती है, मतलब सिमिलर सिमिलर सी मिलती है। इसका क्या मतलब है कि आप थ्री डी, थ्री एस और थ्री पी को भी एक साथ ले सकते हो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन के लिए, और थ्री डी, फोर एस और फोर पी को भी एक साथ ले सकते हो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन के लिए। लेकिन जब आप थ्री पी और फोर एस को चेक करते हो, थ्री एस और फोर पी को चेक करते हो, उस टाइम पर आपको इनके बीच में सिमिलैरिटी नहीं मिलती एनर्जी के अंदर। तो इसका मतलब है आप थ्री डी को थ्री एस और थ्री पी के साथ कंसिडर कर सकते हो hybridisation में, थ्री डी को फोर एस और फोर पी के साथ कंसिडर कर सकते हो hybridisation में, बट आप इसको क्रॉस कंसिडर नहीं कर सकते। मतलब आप ऐसे कंसिडर नहीं कर सकते कि आपने यहाँ से थ्री डी और थ्री पी ले लिया और यहाँ से फोर एस ले लिया और यहाँ से थ्री डी और थ्री एस ले लिया और फोर पी के साथ कंबाइन कर दिया। वो कॉम्बिनेशन आप नहीं बता दिखा सकते hybridisation के अंदर, क्योंकि वहाँ पर आपको जो एनर्जी की सिमिलैरिटी है वो देखने को नहीं मिलती। और हमने कंडीशंस में पढ़ा था कि जब हाइब्रिड ऑर्बिटल्स की फॉर्मेशन होगी वो तभी होगी जब आपके एटॉमिक ऑर्बिटल्स की एनर्जी नियरली सिमिलर होगी। तो सिमिलर एनर्जी के लिए हम या तो थ्री डी, थ्री एस और थ्री पी को कंसिडर करेंगे या थ्री डी, फोर एस और फोर पी को कंसिडर करेंगे। अब आपकी बुक के अंदर आपको hybridisation चार तरीके की दिखा रखी है डी ऑर्बिटल्स को इन्वॉल्व करके। वो है आपकी D S P two hybridisation, S P three D two hybridisation और S P three D hybridisation और D two S P three hybridisation. अब इन हाइब्रिडाइजेशंस में से जो आपकी D S P two hybridisation है और D two S P three hybridisation है, ये दोनों hybridisation यूज होंगी आपकी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में। यानी यहाँ पर आपको इसका कोई यूज़ नहीं है, आपको यहाँ पर सिर्फ ये दो हाइब्रिडाइजेशंस पढ़नी है, S P two, S P three D hybridisation and S P three D two hybridisation. और इसके अंदर आपको अगर S P three D hybridisation पढ़नी है तो उसकी ज्योमेट्री होती है हमारे पास ट्राइगोनल बायपिरामिडल,
और S P three D two की आपको यहाँ पर जो आपको स्टडी करनी है वो स्टडी करनी है ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, और वो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में एग्जिस्ट करता है। अब S P three D hybridisation और S P three D two hybridisation हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे पास मॉलिक्यूल जो है उसकी S P three D hybridisation है या फिर S P three D two hybridization है। देखो उसके लिए कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं, हमें कैसे पता लगेगा कि हमारा जो मॉलिक्यूल है हमारे पास उसके अंदर डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व है। सबसे पहले तो हमें उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से पता लग जाएगा कि अगर उसके अंदर डी सबशेल आ रहा है तो इसका मतलब है कि हो सकता है कि इसका डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व हो। अब वो पता करने के लिए हम इसके लिए कुछ सेट ऑफ रूल्स बताऊंगी मैं आपको, उससे पता लगेगा कि आपकी hybridisation क्या आएगी। सबसे पहले आप total number of valence shell electrons को काउंट करोगे सारे एटम्स के, of all atoms. That means total number of valence shell electron count of all atoms. आपको सारे के सारे एटम्स के वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन का पता होना चाहिए, यानी टोटल वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन आपके पास होने चाहिए। और अगर आपके मॉलिक्यूल के ऊपर कोई पॉजिटिव चार्ज है तो आप क्या करोगे, उसको सब्ट्रैक्ट करोगे, यानी जितना पॉजिटिव चार्ज होगा total valence shell electron let से आपके पास टेन आ गए और मॉलिक्यूल के ऊपर प्लस टू चार्ज है तो आप उसमें करोगे टेन माइनस टू। और ऐसे ही अगर आपके पास कोई नेगेटिव चार्ज है तो आप उसे ऐड करोगे, यानी अगर आपके पास मॉलिक्यूल में माइनस टू चार्ज है और वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन आपके पास टेन है तो आप करोगे ten minus ten plus two, यानी कि ट्वेल्व वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स। अब जब आपके पास ये सम आ जाएगा आपके वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स का, अब आपको चेक करना है कि आपका सम, इफ सम इज, अब ये आपका सम अगर नाइन टू फिफ्टी सिक्स के बीच में आता है तो आप इसे डिवाइड करोगे एट से, डिवाइड इट बाय एट। और जब आप इसे डिवाइड करोगे एट से तो आपके पास एक क्यू वन क्वेश्चन आएगा और एक आर वन रिमाइंडर आएगा। अब अगर आपके पास आर वन रिमाइंडर आ रहा है तो आप उस आर वन को डिवाइड करोगे टू से, यानी कि आर वन को आप फर्दर डिवाइड करोगे टू से, और जब आप उसको टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास नेक्स्ट इसका भी क्वोशेंट आएगा, उसको हम क्यू टू से रिप्रेजेंट कर देते हैं और इसका एक रिमाइंडर आएगा आर टू। अब आपके पास क्या है, क्यू वन है, आर वन को आपने डिवाइड कर दिया जो कि क्यू टू और आर टू के फॉर्म में हो गया। अब आप क्या करोगे, इन तीनों को, यानी आपके पास क्या क्या बच गया, Q one plus Q two plus R two, इनका सम कैलकुलेट करोगे, करेक्ट। यहाँ से आप इनका सम कैलकुलेट करोगे।
अब इस सम के अंदर जो आपकी वैल्यू आएगी, अगर आपकी वैल्यू यहाँ पर आती है टू तो वो तो आपकी आ जाएगी sp hybridisation में। अगर आपकी वैल्यू आती है थ्री तो वो आ जाएगी sp2 hybridisation में। फोर आती है वो आ जाएगी आपकी sp3 hybridisation में। अगर आपकी वैल्यू फाइव आती है तो वो आएगा आपका sp3d hybridisation. अगर वैल्यू सिक्स आती है तो आपके पास आएगी वो sp3d2 hybridisation. आप इसको VSEP number की फॉर्म में भी देख सकते हो। अगर VSEP number two होगा तो sp, थ्री होगा तो sp2, फोर होगा तो sp3, five sp3d, six होगा तो sp3d2। तो ये आपकी hybridisation आती है। अब हमें क्या देखना है, sp3d और sp3d2, क्योंकि ये तो हम स्टडी कर चुके हैं। तो सबसे पहले इन रूल से एक दो hybridisation कैलकुलेट करके देखते हैं। सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं PCl5 का। PCl5 के अंदर आपके पास एक फॉस्फोरस है और पांच क्लोरीन एटम्स है। फॉस्फोरस के जो वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स है वो आपके पास फाइव और क्लोरीन एटम के अंदर आपके पास वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन होते हैं सेवन। टोटल फाइव क्लोरीन एटम्स हैं तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, आपके पास टोटल वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स आएंगे five plus thirty five that is forty. अब आपका जो ये सम की वैल्यू आ रही है total number of valence shell electrons की, वो नाइन से फिफ्टी सिक्स के बीच में आ रही है। अब आप इसको एट से डिवाइड करोगे, जब आप इसको एट से डिवाइड करोगे तो एट फाइव ज़ार फोर्टी, आपका रिमाइंडर क्या आ रहा है जीरो। तो आपके पास कोई रिमाइंडर नहीं आ रहा तो टू से डिवाइड करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो आपके पास जो Q one plus Q two plus R two की वैल्यू थी उसमें क्यू टू और आर टू तो है ही नहीं, अब सिर्फ क्यू वन एग्जिस्ट करता है और क्यू वन की वैल्यू क्या आ रही है आपकी फाइव, क्योंकि यहाँ से आपको क्या क्वेश्चन मिल रहा है फाइव। और हमने क्या देखा था, जब मेरी वैल्यू फाइव आएगी Q one plus Q two plus R two की, तो हमारे पास hybridisation क्या होगी sp3d hybridization. That means आपका जो ये PCl5 molecule है ये sp3d hybridization में एग्जिस्ट करता है। तो अब सबसे पहले हम फॉस्फोरस की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, क्योंकि फॉस्फोरस मेरा क्या है, सेंट्रल एटम है। फॉस्फोरस सेंट्रल एटम है तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने से पहले मुझे उसका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टीन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, one s two, two s two, two p six, three s two, three p three. ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो अगर मैं फॉस्फोरस की ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करती हूँ तो वो किस तरीके से ड्रॉ करेंगे हम। अब यहाँ पर हम इसका वैलेंस शेल को ड्रॉ करेंगे, क्योंकि अगर मैं सारे ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करने लगी तो बहुत बड़ा सा हमारे पास एक स्ट्रक्चर आ जाएगा अलग अलग ऑर्बिटल्स का, जो फिर मैनेज करने में डिफिकल्ट हो जाएगा। तो हम सिर्फ वैलेंस शेल ऑर्बिटल्स को ही ड्रॉ करेंगे। वैलेंस शेल में हमारे पास एक थ्री एस है और है एक मेरे पास थ्री पी सबशेल।
थ्री पी के अंदर तीन ऑर्बिटल्स आते हैं, एक्स, वाई एंड जेड। अब इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स किस तरीके से हैं? थ्री एस के अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और थ्री पी में आपके पास तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब थ्री पी के बाद हमारे पास थर्ड थ्री डी सबशेल आता है। इसमें डी सबशेल के अंदर फिलहाल यहाँ एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, क्योंकि अगर मैं वैलेंस शेल थ्री की बात कर रही हूँ तो इसके अंदर तो तीन सबशेल्स आते हैं, एस, पी एंड डी। तो मेरा जो डी सबशेल है वो मैं यहाँ ड्रॉ करूँगी। डी सबशेल के अंदर टोटल फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं, one two three four and five. ये मेरे पास आ गया थ्री डी सबशेल, क्योंकि हमें क्या इलेक्ट्रॉन, क्या hybridisation बतानी है यहाँ, S P three D, that means एक एस, तीन पी ऑर्बिटल्स और एक डी ऑर्बिटल, यानी इनके कॉम्बिनेशन से मुझे S P three D hybrid orbital form करना है। अगर मुझे एक डी ऑर्बिटल भी चाहिए तो इसका मतलब है कि एस और पी में तो मेरे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं, डी ऑर्बिटल के अंदर भी एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है। अगर एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है तो ये एस वाला क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को प्रमोट करेगा नेक्स्ट सबशेल के अंदर, नेक्स्ट ऑर्बिटल के अंदर, जो नेक्स्ट वेकेंट ऑर्बिटल है आपके पास, और वो आपके पास थ्री डी। तो इसकी जब हम एक्साइटेड स्टेट ड्रॉ करेंगे हम, तो एक्साइटेड स्टेट किस तरीके से आएगी आपकी, ये आपके पास है थ्री एस, फिर ये आपका बन रहा है थ्री पी जिसके अंदर हमारे तीन ऑर्बिटल्स आते हैं, और फिर आता है हमारे पास थ्री डी जिसमें हमारे पांच ऑर्बिटल्स आते हैं, one two three four and five. अब थ्री एस का तो एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट करेगा तो एक इलेक्ट्रॉन बच गया इसमें, एक्साइट होके वो जा रहा है नेक्स्ट वेकेंट में, और थ्री पी के अंदर आपके पास तीन इलेक्ट्रॉन्स थे ही, तो यहाँ पर मेरे पास एक एस, तीन पी और एक डी आ गया, वही हम यहाँ देख रहे थे। तो इन चार ऑर्बिट, पांच ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से मेरे पास S P three D hybrid orbital बनेगा। इनके कॉम्बिनेशन से S P three D hybrid orbital की फॉर्मेशन होगी। ऐसे पांच S P three D hybrid orbitals मेरे पास फॉर्म होंगे। अब मुझे इसको कंबाइन किसके साथ करना है, क्लोरीन के साथ कंबाइन करना है। क्लोरीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. That means मेरे पास जो थ्री पी ऑर्बिटल है उसके अंदर फाइव इलेक्ट्रॉन्स हैं, one two three four and five. तो इसके पास यहाँ पर मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ भी सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है। दैट मीन्स इसका जो ये पी ऑर्बिटल है, ये पी एटॉमिक ऑर्बिटल आपके हर एक S P three D orbital के साथ कंबाइन करेगा। जब ये S P three D orbital के साथ कंबाइन करेगा तो ये हर एक ऑर्बिटल को क्या करेगा, एक एक इलेक्ट्रॉन देता जाएगा और बॉन्ड बनाता जाएगा। यानी आपका जो क्लोरीन एटम है इन सारे ऑर्बिटल्स के साथ हमारे पास फाइनली पांच ऑर्बिटल्स बनेंगे ना,
देखो ये पांच हमारे पास हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बन गए, 1 2 3 4 एंड 5, 1 2 3 4 5। ये आपके S P three D hybrid orbitals, ये सारे के सारे, ये भी S P three D hybrid है, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी, और इन सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब ये जो एक एक इलेक्ट्रॉन है ये क्लोरीन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन करता जाएगा, जो कि है थ्री पी ऑर्बिटल के अंदर। यानी क्लोरीन का जो थ्री पी ऑर्बिटल है ये इस ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करेगा, ऐसे ही इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ और इसके साथ, और बॉन्ड फॉर्म करेगा। अब S P three D hybridization है, दैट मीन्स मेरे पास ज्योमेट्री कैसी होगी यहाँ पर, ट्राइगोनल बायपिरामिडल। तो बस इसकी ट्राइगोनल बायपिरामिडल हमारे पास ज्योमेट्री किस तरीके से होती है, ये होती है हमारे पास ट्राइगोनल बायपिरामिडल ज्योमेट्री। और इसके अंदर यहाँ बीच में मेरे पास क्या होगा, फॉस्फोरस, और साइड में मेरे पास होंगे क्लोरीन एटम्स, जो कि S P three D hybridization में एग्जिस्ट करते हैं। ये जो मेरा P C L five molecule है ये ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री में एग्जिस्ट करता है। और जब हम इसकी बॉन्ड लेंथ को चेक करते हैं ना, तो बॉन्ड लेंथ देखने को मिलती है कि जो मेरे ये दो बॉन्ड्स हैं, ये दोनों कैसे बॉन्ड्स हैं, एक्सियल बॉन्ड्स हैं। दैट मीन्स इसने ये बोला कि जो हमारे एक्सियल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ है वो बड़ी मिलती है इक्विटोरियल बॉन्ड्स की बॉन्ड लेंथ से। जब हमने इसे एक्सपेरिमेंटली चेक करा तो हमें ये मिला कि ये जो मेरे ये दो बॉन्ड्स हैं इन तीन बॉन्ड से बड़े हैं, यानी एक्सियल बॉन्ड्स मेरे लंबे हैं as compare to equatorial bonds. अब ऐसा क्यों? देखो, जब यहाँ पर हम बॉन्ड्स को ड्रॉ करते हैं तो हम क्या कंडीशन सोच के ड्रॉ करते हैं कि मिनिमम रिपल्शन होना चाहिए और मैक्सिमम डिस्टेंस होना चाहिए, कि वो इतने मैक्सिमम डिस्टेंस पर हो कि उनके बीच में रिपल्शन मिनिमम हो जाए, जिस वजह से मेरा मॉलिक्यूल स्टेबल हो जाए। अब अगर हम इसके रिपल्शन की बात कर रहे हैं तो मेरा जो ये एक एक्सियल बॉन्ड है ये तीन इक्वेटोरियल बॉन्ड से रिपल्शन फेस करता है, क्योंकि ये तीनों के तीनों इक्वेटोरियल बॉन्ड्स क्या करते हैं, इसको रिपेल करते हैं। ऐसे ही नीचे वाला जो एक्सियल बॉन्ड है ये भी इन तीनों से रिपल्शन फेस करेगा। लेकिन जब हम किसी इक्वेटोरियल बॉन्ड की बात करते हैं तो वो इक्वेटोरियल बॉन्ड सिर्फ और सिर्फ एक्सियल बॉन्ड से ही रिपल्शन फेस करता है, क्योंकि बाकी तो इसके प्लेन में है, वो तो ऑलरेडी मैक्सिमम डिस्टेंस पर है। तो जो ये इक्वेटोरियल बॉन्ड है ये आपके दो एक्सियल बॉन्ड से रिपल्शन फेस करेगा, तो एक्सियल बॉन्ड को ज़्यादा रिपल्शन फेस करनी पड़ती है as compare to equatorial bonds. That means repulsion faced by axial bonds is greater than repulsion faced by equatorial bonds.
अब इस केस में अगर एक्सियल बॉन्ड्स को ज़्यादा रिपल्शन फेस करनी पड़ती है तो उनको और ज़्यादा दूर प्लेस होना पड़ेगा ताकि उनके पास रिपल्शन कम हो, तो उनको अपना डिस्टेंस और इंक्रीज करना पड़ेगा, जिस वजह से हमें एक्सियल बॉन्ड्स की बॉन्ड लेंथ बड़ी मिलती है as compare to equatorial bonds. अब हमारे पास नेक्स्ट मॉलिक्यूल आता है S F six molecule. S F six molecule की हमारे पास hybridisation होती है S P three D two hybridisation. इसको भी कैलकुलेट करके देख लेते हैं। इसके अंदर हमारे पास एक सल्फर है और फ्लोरीन एटम है। सल्फर के पास सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्लोरीन के पास सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं और टोटल मैंने यहाँ पर सेवन फ्लो, सिक्स फ्लोरीन एटम्स कंसिडर करें तो टोटल हमारे पास वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, six plus forty two that is forty eight. और ये नंबर हमारा नाइन टू फिफ्टी सिक्स के बीच में लाई कर रहा है तो इसको हम एट से डिवाइड करेंगे। तो जब हम फोर्टी एट को एट से डिवाइड करते हैं तो that comes out to be eight six are forty eight. तो यहाँ पर भी आपका कोई रिमाइंडर नहीं है। अगर कोई रिमाइंडर नहीं है तो इसको टू से डिवाइड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। टू से डिवाइड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है तो मेरे पास Q one plus Q two plus R two की जो वैल्यू थी, इसमें क्यू टू और आर टू तो अब है ही नहीं, तो सिर्फ क्यू वन है जो मेरे पास आ रही है सिक्स। और सिक्स का क्या मतलब है कि मेरे पास hybridisation क्या है, S P three D two, जिसकी ज्योमेट्री क्या होगी, ऑक्टाहेड्रल। अब मेरे पास यहाँ सेंट्रल एटम कौन सा है, सल्फर, क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। तो सल्फर को हम लोग उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में देखते हैं। अगर मुझे इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखनी है तो सबसे पहले मुझे इसका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है हमारे पास सिक्सटीन। तो जब हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है one S two, two S two, two P six, three S two, three P four. अब इसके अंदर हमारे पास जो वैलेंस शेल है वो है थ्री एस और थ्री पी, यानी थर्ड शेल हमारा वैलेंस शेल है। और इस थर्ड शेल के अंदर मेरे पास थ्री डी भी आता है, जिसके अंदर फिलहाल एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो जब मैं इसकी ग्राउंड स्टेट को ड्रॉ करूंगी, ग्राउंड स्टेट में मैं सिर्फ वैलेंस शेल के सब शेल्स ड्रॉ कर रही हूँ, वो है मेरे पास थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी सब शेल। इसके अंदर मेरे पास थ्री एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, थ्री पी के अंदर चार इलेक्ट्रॉन्स हैं और थ्री डी में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। अगर मुझे S P three D two hybridisation बनानी है, इसका मतलब है कि एक एस, तीन पी ऑर्बिटल्स और दो डी ऑर्बिटल्स को कंबाइन करना है। अगर मेरे को इन ऑर्बिटल्स को कंबाइन करना है तो हर एक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, लेकिन मेरे पास डी ऑर्बिटल में तो एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है और मुझे दो डी ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो मैं क्या करूंगी, यहाँ से भी एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करूंगी और यहाँ से भी मैं एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करूंगी। तो जब हम इसकी एक्साइटेड स्टेट ड्रॉ करेंगे, उस एक्साइटेड स्टेट के अंदर हमारे पास एक होगा three S, three P
और three D orbital, three D के सबशेल्स के ऑर्बिटल्स हम ड्रॉ कर रहे हैं। अब इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ होगा, इसका एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर आगे चला गया डी सबशेल के अंदर। यहाँ पर भी ऐसे एक इलेक्ट्रॉन इसका एक्साइट होकर एक यहाँ चला गया और यहाँ पर मेरे पास एक एक लाई करा था पहले से ही। अब मेरे पास एक एस, तीन पी और दो डी के कॉम्बिनेशन से आपको S P three D two hybrid orbital मिल रहा है और ऐसे आपको टोटल छः हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मिलेंगे, क्योंकि हमारे पास total one two three four five six atomic orbitals के कॉम्बिनेशन से हाइब्रिड ऑर्बिटल की फॉर्मेशन हुई है। तो जब आप इसका हाइब्रिड ऑर्बिटल ड्रॉ करोगे, यहाँ से आप क्या ड्रॉ कर रहे हो, इसका hybrid orbital one two three four five and six, ये है इसका हाइब्रिड ऑर्बिटल। और ये सारे के सारे हाइब्रिड ऑर्बिटल किस hybridisation में है, S P three D two hybridization में। इस सब के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन है, one two three four five and six. अब इनको कंबाइन किसके साथ करना है, फ्लोरीन के साथ। और फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, ये तो थे मेरे हाइब्रिड ऑर्बिटल सल्फर के, जिसे हमें कंबाइन करना है फ्लोरीन के साथ, क्योंकि मुझे मॉलिक्यूल क्या बनाना है, एस एफ सिक्स। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, नाइन। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, one S two, two S two, two P five. Two P five को अगर हम ड्रॉ करेंगे तो वो इस तरीके से होगा। इसको एक और इसके ऑर्बिटल्स में डिवाइड करेंगे तो ये मेरे पास टू पी सबशेल है, one two three four and five, यानी जो इसका ये वाला एक इलेक्ट्रॉन है इस एटॉमिक ऑर्बिटल के अंदर, ये कंबाइन करेगा S P three D two hybrid orbitals के साथ और बॉन्डिंग होगी हमारी। यानी यहाँ पर आपका फ्लोरीन का जो टू पी ऑर्बिटल है हर एक हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करके बॉन्ड फॉर्म करेगा। और यहाँ मेरे पास ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनेगी। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री बनेगी तो वो आपका किस तरीके से होगा स्ट्रक्चर, ये सल्फर है और इसके अंदर ये इस तरीके से मेरे पास फ्लोरीन एग्जिस्ट करेगा इसके साथ। ये है मेरे पास इसकी ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, जो किस hybridisation में है, S P three D two hybridization में। सो आई होप आपको hybridisation का कंसेप्ट समझ आया होगा। आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या स्टडी करा, हमने सबसे पहले वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पढ़ी थी। उसके अंदर हमने देखा था कि हमारे पास जो कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन हो रही है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से, वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे हो रही है, वो हो रही है ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग की वजह से, जिससे मेरा कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। फिर हमने hybridisation, hybridisation को स्टडी करा था, जिसमें हमने पढ़ा था कि जो मेरे पास ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग हो रही है वो किस टाइप के ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे हैं। हमने उसमें पढ़ा कि वो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे हैं, जिसकी वजह से मेरे पास मॉलिक्यूल में ज्योमेट्री फॉर्म होती है और वो ज्योमेट्री हमें मेरा मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर शो करती है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी को स्टडी करेंगे। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर होगा, समझ आ गया होगा। Thank you.